Hello friends, welcome to the concept YouTube channel. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस के लिए Geography की हमारी जो सीरीज चल रही है, प्री प्लस मेंस जो हमारी ये सीरीज है, उसमें क्लाइमेटोलॉजी में आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्रेशर एंड Pressure Belts के बारे में। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले स्टूडेंट्स को हमेशा की तरह बताना चाहूंगा, प्रीवियस सेशंस अगर आपने अभी तक अटेंड नहीं किए हैं so make sure you watch each and every previous video. Unacademy के the concept चैनल पर आप हैं, इस चैनल पर आपको मेरे नाम से playlist मिल जाएगी, ancient Indian history, medieval, modern art and culture, उसके अलावा Geography और जनरल साइंस की सीरीज मिल जाएगी। सो मेक श्योर कि आप इन सभी सेशंस को फॉलो करें। इनमें जो क्वेश्चंस मैंने पूछे उनके जवाब मुझे कमेंट्स में दें और अपना फीडबैक जरूर प्रोवाइड करें कि आपको सेशंस अच्छे लगते हैं, बुरे लगते हैं, जैसा भी आप फील करते हैं। ऑलराइट, उसके अलावा आप मेरी Special क्लासेस को ज़रूर अटेंड करें। Special क्लासेस को अटेंड करने के लिए आपको मेरी प्रोफाइल को फॉलो करना पड़ेगा ताकि आपको रेगुलरली अपडेट्स जो है वो मिलते रहें। इन Special क्लासेस में अभी हम हिस्ट्री ऑप्शनल की क्लासेस कर रहे हैं जो कि पेपर वन के सेशंस की तरह सर्व कर रहे हैं। बहुत ही जल्द हिस्ट्री ऑप्शनल के पेपर टू के सेशंस में शुरू करूंगा, जिसमें मॉडर्न हिस्ट्री और वर्ल्ड हिस्ट्री में शुरू करूंगा और जो कि आपके लिए जीएस वन के सेशंस की तरह भी सर्व करेंगे definitely, right. So make sure कि आप जुड़ें मेरी Special क्लासेस के साथ। और Special क्लासेस में आप, आपका अगर हिस्ट्री ऑप्शनल नहीं भी है, कोई भी अगर ऑप्शनल है दूसरा कोई सब्जेक्ट, तो जीएस के सेशंस तो आपको करने ही पड़ेंगे। तो जीएस वन के सेशंस के लिए आपको प्रॉपर जो है वो थरो कोर्स अवेलेबल करा दूंगा मैं। ऑलराइट, उसके अलावा प्रीलिम्स के अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं, रिवाइज करना चाहते हैं एक बार क्वेश्चंस के माध्यम से, तो पीवाईक्यू और एमआईक्यू की सीरीज में कवर करा चुका हूं Special क्लासेस में। मेरी प्रोफाइल को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको फर्दर सभी लिंक्स जो हैं वो वहां पर मिल जाएंगे। उसके अलावा अगर आपने अभी तक Special क्लासेस अटेंड नहीं करी है तो मैं आपको बता दूं कि हमारी Special classes highly interactive classes हैं। इन Special क्लासेस में मैं लाइव आता हूं, जिनमें मैं आपके डाउट्स को then and there resolve करने की कोशिश करता हूं। रेज अ हैंड एक बहुत बेहतरीन फीचर है। उसके अलावा पोल्स जो है वो मैं कंडक्ट करवाता हूँ एम आई क्यू यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में, ताकि आपकी स्पीड और एक्यूरेसी पर हम काम कर सकें। उसके अलावा आप कोई भी क्लास मिस नहीं करेंगे क्योंकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे। आप लेक्चर के प्रॉपर नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं और कहीं पर भी और किसी भी समय बैठकर आप इन सभी वीडियोस को देख सकेंगे, यानी कि unlimited access to the content एक बहुत बेहतरीन फीचर है Special क्लासेस का। सो मेक श्योर कि आप मेरी प्रोफाइल को ज़रूर फॉलो करें ताकि आगे आने वाले सभी सेशंस के अपडेट आपको रेगुलरली मिलते रहें। उसके अलावा सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस के लिए Unacademy लेकर आया आपके लिए Subscription plans plus and iconic, जिसमें प्लस प्लान में आपको डेली की लाइव क्लासेस मिलती हैं, हाईली स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हैं, लाइव टेस्ट और क्विजेज और unlimited access to the content, right. और प्लस से ऑलवेज बेटर रहेंगे आइकॉनिक प्लान्स, क्योंकि आइकॉनिक में आपको प्लस से ज़्यादा फीचर्स मिलेंगे। मैं आपको रेकमेंड करता हूं आप एक साल या उससे ऊपर के प्लान को सब्सक्राइब करें, ये प्लान्स ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी रहने वाले हैं आपके लिए। ऑलराइट, आइकॉनिक में आपको एक पर्सनल गाइड प्रोवाइड किया जाता है, जितना भी आप टेस्ट देंगे उसका एनालिसिस दिया जाएगा, एक्सपर्ट की गाइडलाइंस मिलेगी, स्टडी मटेरियल, स्टडी प्लान तो आपको प्रोवाइड किया जाएगा ही। सो मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करें आइकॉनिक प्लान्स को और फायदा उठाएं इन सभी एक्स्ट्रा फीचर्स का। उसके अलावा ऑप्शनल के लिए आप अलग से Subscription ले सकते हैं। मैं आपको रेकमेंड करूंगा अगर आपके पास ऑप्शन अवेलेबल हो तो कॉम्बो ऑफर को सब्सक्राइब करें। कॉम्बो ऑफर्स ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, but if you want to get a subscription only for optional subject, आपको ऑप्शनल के लिए भी Subscription मिल जाएगी। मेक श्योर कि आप मेरा कोड यूज करें Chauhan sir history to get the additional ten percent discount. India के top educators के साथ आपको पढ़ने का मौका मिलता है अगर आप सब्सक्राइब करते हैं इन प्लान्स के साथ। उसके अलावा एक ईयर के और दो ईयर के बैचेस शुरू हो रहे हैं बाइलिंगुअल और हिंदी में। अपनी preparation जो है वो शुरू करें आप। अगर आप एक साल के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं या दो साल के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो this is the right time to get this subscription. Make sure you use my code Chauhan sir history और अपनी preparation थॉरली आप शुरू करें। उसके अलावा combat scholarship set scholarship test हर संडे होता ही है, every Sunday 11 A M prelim special इस समय स्कॉलरशिप टेस्ट चल रहे हैं, टॉप रैंकर्स को स्कॉलरशिप मिलेगी, राइट। चार करोड़ के पूल में से आपको स्कॉलरशिप मिलती है। So make sure you enroll now and use my code Chauhan sir history. Further आपको लिंक्स सभी जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Alright, so let us start with today session. Today we have to study about pressure. तो एक बार एक बिल्कुल ब्रीफ जो है वो इंट्रोडक्शन ले लेते हैं, हमने अभी तक जो है वो क्या पढ़ा है और कैसे पढ़ना है, है ना। तो Geography के लिए मैंने आपको बताया था स्पेशियल एंड टेम्पोरल वेरिएशंस हम पढ़ते हैं। स्पेस और टाइम में जो वेरिएशन की स्टडी है वो Geography के अंडर आएगी। Geography को पढ़ने का तरीका मैंने आपको बताया था कि कॉन्सेप्ट या physical geography and human geography हमें पढ़ना है। कॉन्सेप्ट या फिजिकल Geography में क्या क्या कॉन्सेप्ट्स हैं, क्लाइमेटोलॉजी, जियोमॉर्फोलॉजी, उसके अलावा या ओशियनोग्राफी पहले पढ़ेंगे हम, then geomorphology and then soil, और फिर इन सभी कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई करेंगे हम कहां पर, वर्ल्ड पर और इंडिया पर भी, जो कि आपकी वर्ल्ड Geography और इंडिया Geography के रूप में बन, बन जाएगी, राइट। देन हम ह्यूमन Geography के एस्पेक्ट्स को पढ़ेंगे और ह्यूमन Geography भी हम world as well as India पर अप्लाई करेंगे। ऑलराइट, सो ये तो रहा हमारा सिलेबस का बिल्कुल ब्रीफ अकाउंट मैंने आपको दिया। पिछले सेशन में मैंने आपको या इंट्रोडक्टरी सेशंस में भी मैंने आपको डिटेल में सिलेबस जो है वो एक्सप्लेन किया था आपको कि हमें कैसे पढ़ना है, राइट। अब हमारी अप्रोच क्या होगी, तो आप लोग जानते हैं हमारी अप्रोच क्या है। प्री प्लस मेंस हमें तैयारी करनी है, डायनामिक प्लस स्टैटिक हमें पढ़ना है, और इंटर और इंट्रा डिसिप्लिनरी अप्रोच, ये तीन पॉइंट्स को हमें ध्यान रखते हुए इनको इंटीग्रेट करते हुए एक इंटीग्रेटिव, एक इंटीग्रेटिव जो है वो अप्रोच हमें रखनी है geography, not just geography but any other subject को प्रिपेयर करने के लिए। ऑलराइट, उसके अलावा क्लाइमेटोलॉजी हमने शुरू किया था और क्लाइमेटोलॉजी को पढ़ने का मैंने आपको क्या तरीका बताया था कि आपको कॉज एंड इफेक्ट का फंडा जो है वो समझना पड़ेगा, है ना। कॉज एंड इफेक्ट का मतलब कि अगर आप हीट, हमने सबसे पहले हीट पढ़ा था तो हीट के कारण क्या थे, है ना, कॉजेस क्या थे, फिर हीट से इफेक्ट क्या हुआ, इंसोलेशन, तो इंसोलेशन का कारण क्या था, हीट, और इंसोलेशन से इफेक्ट क्या हुआ, टेम्परेचर। टेम्परेचर का कारण क्या था या कॉज क्या था? इंसुलेशन। और टेम्परेचर का इफेक्ट क्या हुआ? प्रेशर। तो आज हम कहानी को ले आए हैं प्रेशर पर। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, we will be studying about the spatial and temporal variation. तो जिस तरह टेम्परेचर में भी हमने वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल वेरिएशंस पढ़े थे, उसी तरह सिंपली सिमिलरली प्रेशर में भी हम प्रेशर को एक्सप्लेन करेंगे, डिफाइन करेंगे प्रेशर को, प्रेशर के बेसिक कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे, राइट। प्रेशर के कॉजेज को देखेंगे, प्रेशर क्यों पैदा होता है, और फिर हम प्रेशर के इफेक्ट्स को समझेंगे, राइट। कॉज और इफेक्ट तो हम समझेंगे। प्रेशर के इफेक्ट में हमें क्या देखने को मिलेगा? हमें प्रेशर के इफेक्ट में विंड्स देखने को मिलेगी। प्रेशर के कॉजेज क्या है? टेम्परेचर है। प्रेशर के इफेक्ट क्या है? विंड। विंड के कॉजेज क्या है? प्रेशर। विंड के इफेक्ट किस किस पर दिखाई देगा विंड का इफेक्ट? तो विंड का इफेक्ट जो है वो मल्टीपल इफेक्ट हो सकते हैं विंड के, राइट। अब आपको एक चीज और ध्यान रखनी है, ये सभी फैक्टर्स हैं और मैं आपको हमेशा से बोलता हूं कि मल्टीपल फैक्टर अप्रोच जो है वो आपको रखनी है। बट ये कॉज एंड इफेक्ट का जो प्रोसेस मैं आपको समझा रहा हूं क्लाइमेटोलॉजी को समझने के लिए, ये थोड़ा सा आपका प्रोसेस जो है वो आसान कर देता है ना, समझने का जो प्रोसेस है कॉन्सेप्ट को वो आसान हो जाता है अगर आपको ये कॉज एंड इफेक्ट का फंडा जो है वो समझ आता है। आई होप पिछले सेशंस में मैंने ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो अच्छे से क्लियर किए हों, आपका बैकग्राउंड जो है वो पूरा क्लियर हो, आपने हीट, इंसोलेशन, टेम्परेचर इन सारे टॉपिक्स को जो है वो रिवाइज किया होगा अच्छे से, तो आपको प्रेशर आज बहुत अच्छे से समझने आ, समझ में आने वाला है। उसके अलावा मैंने आपको बताया था कि ऑल्सो हमें इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच भी रखनी है, तो Geography को समझने के लिए आपकी केमिस्ट्री और फिजिक्स की समझ भी अच्छी होनी चाहिए, तभी जाकर आपको Geography, तभी आप Geography के साथ जो है वो क्या कर पाएंगे, जस्टिस कर पाएंगे। और इंट्राडिसिप्लिनरी अप्रोच क्लाइमेटोलॉजी के साथ हमें ओशियनोग्राफी के साथ हमें जियो जियोमॉर्फोलॉजी के साथ हमें सॉइल, इन सबको जोड़कर भी पढ़ना है आपस में, राइट। सो आई होप कि आपके पास बैकग्राउंड जो है वो थरो प्रिपेयर्ड है, आप जो है वो कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं मेरे पढ़ाने के स्टाइल के साथ, आपको जो है वो रिजल्ट्स, जैसे कि स्टूडेंट्स जो है मुझे फीडबैक देते हैं कि सर हिस्ट्री में तो हमें डेफिनेटली रिजल्ट्स जो हैं वो दिख रहे हैं अच्छे, मेरी कोशिश यही है कि Geography में भी आपको रिजल्ट्स जो हैं वो मैं कंसिस्टेंटली प्रोवाइड करता रहूं, ठीक है। ऑलराइट, सो आज हम शुरू करने जा रहे हैं, ये तो हमारी अप्रोच है, आपको पता होना चाहिए concept and human geography, concept समझेंगे और वर्ल्ड और इंडिया पर अप्लाई करेंगे। क्लाइमेटोलॉजी समझने के लिए कॉज एंड इफेक्ट समझ रहे हैं हम, right. Spatial and temporal variations हम समझते हैं, और pre plus mains, dynamic plus static, intra plus interdisciplinary approach. तो ये है हमारा Geography को पढ़ने का तरीका, और साथ ही साथ रिवीजन की साइकिल, तीन दिन की, देन सात दिन की, देन दस दिन की, देन फोर्टीन डे की cycle, right. So I hope ये सारे पॉइंट्स जो है वो आपके दिमाग में क्लियर होंगे। Now let us move towards कि हम जो है वो प्रेशर के बारे में आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, है ना। सो, आज का टॉपिक है प्रेशर, और फिर हम प्रेशर को समझेंगे पहले एंड then Pressure Belts पर उतरेंगे। तो प्रेशर को समझने के लिए क्या करेंगे हम, प्रेशर को पहले एक बेसिक डेफिनेशन देंगे, है ना। देन हम देखेंगे प्रेशर में वेरिएशंस, बिकॉज क्या पढ़ते हैं हम, स्पेशियल एंड टेम्पोरल वेरिएशंस पढ़ते हैं। तो जिस तरह टेम्परेचर में हमने वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल वेरिएशंस देखे थे, उसी तरह प्रेशर में भी हम वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल वेरिएशंस को देखेंगे। हम देखेंगे प्रेशर के कारण क्या है, कॉजेज किस किन कारणों से प्रेशर जो है वो एस्टेब्लिश होगा, राइट। वेरिएशन के कारण ही समझेंगे ना, causes of vertical variation and causes of horizontal variation, and then we will see the effect in form of Pressure Belts. और फिर प्रेशर बेल्ट्स के जो है फर्दर इफेक्ट हम देखेंगे कि किस तरह हमारे एटमॉस्फेयर में इंटरमिक्सिंग ऑफ एयर करने के लिए प्रेशर बेल्ट जो है वो काम करती है। खैर, उन कंक्लूजन्स तक हम पहुंचेंगे। प्रेशर जो है वो एक लंबा टॉपिक है जिसमें पहले हम प्रेशर समझेंगे, देन प्रेशर बेल्ट्स को समझेंगे, देन हम ग्लोबल एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन को समझेंगे, एंड देन हम ग्लोबल एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन के बाद जो है वो विंड्स वाले पार्ट तक पहुंचेंगे। और विंड्स काफी लंबा हमारा टॉपिक चलने वाला है। सो आई होप आपके पास जो है वो अच्छी समझ अभी तक डेवलप हो गई होगी कॉज एंड इफेक्ट के प्रोसेस को, right. So let us move towards pressure. Pressure के साथ आज की कहानी को हम शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले तो हम प्रेशर की बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन उठाते हैं कि क्या है। मन में आपको ध्यान रखना है कि आपको स्पेशियल एंड टेम्पोरल वेरिएशन देखने हैं, है ना। बदलते एरिया के साथ और बदलते टाइम के साथ प्रेशर भी बदलेगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और इसी पर ही बेस्ड घुमा फिरा के सारा कॉन्सेप्ट जो है वो हमें देखने को मिलेगा। So first of all let us understand about pressure, ठीक है। सो कुछ स्टेटमेंट्स के माध्यम से पहले एस्टेब्लिश करते हैं कि प्रेशर क्या है, एंड देन वी विल जो है वो हम कॉन्सेप्चुअली मैं आपको ड्रॉ करके जो है वो पूरा सिस्टम समझाने की कोशिश करूंगा। Now the weight of a column of air contained in a unit area from the mean sea level to the top of the atmosphere is called the air or atmospheric pressure. तो सबसे पहले वैसे तो हमें प्रेशर जब मैं कह रहा हूं तो हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को पढ़ेंगे, हम फिजिक्स वाला जो प्रेशर है उसको नहीं पढ़ने जा रहे हैं हम, बट बेसिक कॉन्सेप्ट तो आपको समझाऊंगा ही कि प्रेशर का बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो क्या है, ठीक है। नाउ अब हमने केमिस्ट्री में क्या पढ़ा था? केमिस्ट्री में पढ़ा था कि हमने सभी चीजें जो है वो मैटर है, है ना, वो मैटर से बनी हुई है, और मैटर की फंडामेंटल यूनिट क्या है? पार्टिकल। उस पार्टिकल को हमने क्या कहा? एटम। और हम ये जानते हैं कि अगर कोई भी मैटर है और वो किसी भी स्टेट में एग्जिस्ट करता है, चाहे वो सॉलिड है, लिक्विड है या गैसियस है, वो एटम से बना है और एटम हर एक पार्टिकल के पास क्या है? मास है। तो हर एक मैटर के पास क्या होगा? मास होगा, ठीक है। और वो मैटर या वो पार्टिकल जो है वो कहाँ एग्जिस्ट कर रहा होगा? वो स्पेस में एग्जिस्ट कर रहा होगा। स्पेस में एग्जिस्ट कर रहा होगा ना, हर जगह क्या है, हर जगह स्पेस है, कहीं भी खाली नहीं है ना, ठीक है। हम अभी साइंटिस्ट जो है वो अभी ऐसे रीजन को नहीं कंक्लूड कर पाए हैं कि जो खाली हो, जो खाली हो वो भी तो स्पेस है, है ना, राइट, ठीक है। तो खैर हम, हम अभी अर्थ के ऊपर ही रहते हैं, स्पेस में हम थोड़ा आगे जाएंगे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी आपको मैं जब समझाऊंगा तो वहां पर हम हो सकता है थोड़ा स्पेस की तरफ भी बढ़े, बट अभी हम अर्थ पर ही रहते हैं। सो अर्थ पे जो भी मैटर मौजूद है वो किसी स्पेस में मौजूद है, राइट। दैट मीन्स वो चाहे सॉलिड में मौजूद हो, स्पेस में क्या होगा, मैटर होगा, मैटर क्या होगा, किसी स्टेट में होगा, है ना। तो लिक्विड स्टेट हो सकती है या गैशियस स्टेट हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल अगर ये बॉक्स है, है ना, इसको अगर आप एक क्यूबिकल एक बॉक्स माने और ये क्यूबिकल बॉक्स जो है वो एयर में है, तो एयर, एयर क्या है, एयर के पास पार्टिकल है, है ना, गैशियस स्टेट है, पार्टिकल है, पार्टिकल के पास क्या होगा, मास होगा। अगर पार्टिकल के पास मास है so that particle will exert pressure, ठीक है, बिल्कुल बेसिक चीज है। वो पार्टिकल जो है वो एग्जर्ट करेगा, क्या करेगा, एग्जर्ट प्रेशर। क्या मतलब है इसका कि मान लीजिए अगर ये बॉक्स स्पेस पे है और या एयर में है और ये एयर के पार्टिकल है, तो एयर के पार्टिकल इस बॉक्स पर प्रेशर डाल रहे होंगे। क्या मतलब है उस प्रेशर होने का, ठीक है। पार्टिकल के पास वेट है, वेट है तो वो और पार्टिकल क्या करेंगे, एक दूसरे को टच करेंगे, है ना। अगर आप किसी कमरे में बैठे हैं तो आप ये नहीं कह सकते कि मुझे कोई और पार्टिकल टच नहीं कर रहा, आपको गैस के पार्टिकल टच कर रहे हैं, एटमॉस्फेयर के, एयर के गैस के पार्टिकल आपकी स्किन को टच कर रहे हैं, और अगर वो आपकी स्किन को टच कर रहे हैं दैट मीन्स वो फोर्स एग्जर्ट कर रहे हैं आपके ऊपर, क्योंकि उनके पास काइनेटिक एनर्जी है। पार्टिकल स्टेबल नहीं होता, पार्टिकल के पास सर्टेन काइनेटिक एनर्जी होती है, गैसेस के पास रिलेटिवली सॉलिड से ज्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक है। तो मान लीजिए ये वो सॉलिड बॉक्स है और इसके ऊपर जो है वो पार्टिकल आकर ये टकरा रहे हैं सीधा, है ना, ये पार्टिकल आके हर डायरेक्शन से इस पर टकरा रहे हैं। अगर वो टकरा रहे हैं, कोई भी चीज अगर टकरा रही है, है ना, काइनेटिक एनर्जी है उसके पास, उसके पास मास है, दैट मीन्स उसके पास मोमेंटम है, और अगर वो मोमेंटम से आकर टकरा रहा है किसी भी सरफेस पर तो वो फोर्स एग्जर्ट करेगा, ठीक है। That force at a particular, at a per unit area is nothing but pressure. Simple, बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन। कोई भी पार्टिकल किसी भी मीडियम में मौजूद है, बगैर मीडियम के पार्टिकल जो है वो नहीं होगा, ठीक है। अब आप कहेंगे सर स्पेस में जाएंगे आप, वहां पर स्पेस पे तो एयर है नहीं, तो वहां पर तो मीडियम है नहीं, तो फिर वहां पर तो आपकी थ्योरी जो है वो कॉन्ट्राडिक्ट हो जाती है। तो अभी हम अर्थ पर ही रहते हैं, है ना, स्पेस में नहीं जा रहे, मैं बोल रहा हूँ अर्थ पे ही। अर्थ में अगर कोई भी मैटर है तो वो किसी ना किसी मीडियम में मौजूद होगा, या तो वो गैस में मौजूद है, या तो वो लिक्विड में मौजूद है, या तो वो सॉलिड में मौजूद, धरती के अंदर होगा, ठीक है। वो कहीं भी होगा, दैट मीन उसके सराउंडिंग्स के जो पार्टिकल हैं वो उसको टच कर रहे होंगे। अगर उसके सराउंडिंग के पार्टिकल्स उसको टच कर रहे हैं और उनके पास अगर काइनेटिक एनर्जी है तो वो काइनेटिक एनर्जी जो है वो सरफेस पर लगा रहे होंगे, फोर्स लग रहा होगा। और अगर पर यूनिट एरिया अगर आप उस फोर्स को कैलकुलेट कर लें तो उस फोर्स पर यूनिट एरिया को आप सिंपली कहेंगे कि वो प्रेशर है, ठीक है। This is a very basic definition of pressure. बहुत सारी और कॉम्प्लेक्सिटीज भी है प्रेशर में, लेकिन पार्टिकल नेचर में अगर आपको मैं ले जाऊं तो ये है प्रेशर की बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन। देखिए, इसीलिए मैंने आपको केमिस्ट्री में पार्टिकल नेचर सबसे पहले पढ़ाया ताकि आप पार्टिकल नेचर की सेंस में बाकी सभी चीज़ों को समझें। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे स्टूडेंट नेग्लेक्ट कर लेते हैं या इस अप्रोच को नहीं ध्यान में रखते, बट अगर आप किसी भी तरीके के ज्योग्राफिकल फिनोमिना को पढ़ रहे हैं ना, तो वहां पर पार्टिकल नेचर लग रहा होगा, क्योंकि मैटर, अगर आप गैस की बात कर रहे होंगे, एटमॉस्फेयर की बात कर रहे होंगे, चाहे आप क्लाउड फॉर्मेशन की बात करें, साइक्लोन फॉर्मेशन की बात करें, अगर आप मान लीजिए टेक्टोनिक प्लेट थ्योरी की बात कर रहे हैं, अगर आप मतलब माउंटेन फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, सॉइल फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, जो भी किसी भी तरीके का अगर आप ज्योग्राफिकल कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश कर रहे हैं तो मैटर इंक्लूडेड है वहां पर, और अगर मैटर इंक्लूडेड है तो मैटर के पार्टिकल नेचर के हिसाब से ही वो बिहेव कर रहा होगा, ठीक है। और मैटर का पार्टिकल नेचर क्या बोलता है कि उसके पास मास है, उसके पास काइनेटिक एनर्जी है। अगर उसके पास मास है, काइनेटिक एनर्जी है, दैट मीन उसके पास मोमेंटम है, और अगर वो आकर टकराएगा किसी और सरफेस से तो फोर्स एक्सर्ट करेगा। उस फोर्स को अगर हम पर यूनिट एरिया कैलकुलेट कर लें तो हमारे पास आ जाएगा प्रेशर। बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन, ठीक है। So this is a basic definition of pressure and ये बेसिक डेफिनेशन प्रेशर की अर्थ के ऊपर हर जगह लागू हो जाएगी। यानी कि पानी के अंदर अगर आप अपना हाथ ले जाएंगे, मान लीजिए आपने कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो पानी के अंदर है ना, मीडियम में है ना, मीडियम में इमर्स किया आपने, पानी के अंदर इमर्स किया, अब पानी जो है वो पानी के पार्टिकल हर डायरेक्शन से इस पर टकरा रहे होंगे, और अगर हर डायरेक्शन से इस पर पानी के पार्टिकल टकरा रहे हैं, और मान लीजिए केवल यहां के पार्टिकल नहीं, इन यहां के जो पार्टिकल होंगे इसके ऊपर ये वाले पार्टिकल टकरा रहे होंगे, इसके ऊपर ये वाले पार्टिकल टकरा रहे होंगे, इसके ऊपर ये वाले पार्टिकल टकरा रहे होंगे। सिमिलरली अगर ये पार्टिकल्स जो हैं वो सरफेस को टच कर रहे हैं इस ऑब्जेक्ट की, ये हमारा एक बर्तन है, इस बर्तन के अंदर ये पानी है और पानी में ये ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट को, ठीक है, एक बार फिर से एक बिल्कुल नीट डायग्राम से आपको मैं प्रेशर को समझाने की कोशिश करता हूं, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो एक सेकंड, एक सेकंड, सीधा बनाते हैं इसको हम। मान लीजिए ये है, <laughs> दूसरी बार भी टेढ़ा ही बनाए, आपके पास ये एक वेसल है, ठीक है, इस वेसल में आपके पास एक ऑब्जेक्ट है और इस वेसल में जो है वो क्या है, पानी है ना। मान लीजिए ये पानी है और ये हमारा वेसल है, है ना, ये इस वेसल का बेस है।
सो, अब इस वेसल के साथ जितनी भी पानी की सरफेस टच हो रही होगी, है ना, ये सरफेस टच हो रही है, अ, मतलब इस वेसल की सरफेस से जो पानी टच हो रहा होगा, इस पानी के जो पार्टिकल होंगे वो ये वाले जो पार्टिकल होंगे इस सरफ इस ऑब्जेक्ट की सरफेस पर प्रेशर डाल रहे होंगे। क्यों? क्योंकि उन पार्टिकल्स के पास काइनेटिक एनर्जी होगी, वो मूव कर रहे होंगे और इस सरफेस पर टकरा रहे होंगे। अगर वो टकरा रहे हैं तो फोर्स एक्सर्ट कर रहे हैं, है ना, फोर्स लगा रहे हैं, धक्का लगा रहे हैं, क्योंकि उनके पास है ना, मान लीजिए ये पार्टिकल जो है वो ऐसे घूम रहा है और अचानक से एक सरफेस आ गई तो वो घूमता हुआ इस पर टकरा गया, वापस आया फिर टकराया, फिर वापस आया फिर टकराया, तो ये जो वापस आकर ये जो टकरा रहा है फोर्स एक्सर्ट कर रहा है, उस फोर्स को अगर आप पर यूनिट एरिया कैलकुलेट कर लेंगे उसी को हम प्रेशर बोल रहे हैं। बट यहाँ पर आपको मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अच्छा, तो ये पानी के अंदर हमारी एक ऑब्जेक्ट है, है ना, ये एक वेसल है, इसमें पानी है, इसमें ऑब्जेक्ट है। इस ऑब्जेक्ट की चारों दीवारों पर, ठीक है, हमें चार ही दिख रही है, इसलिए हम चार ही की बात करेंगे, अदरवाइज थ्री डायमेंशनल होगा ये। पानी जो है वो आकर टकरा रहा है, ठीक है। बट इस पर जो प्रेशर एक्सर्ट हो रहा है ना, वो केवल यही मॉलिक्यूल्स एक्सर्ट नहीं कर रहे होंगे। क्यों? क्योंकि इन मॉलिक्यूल्स के ऊपर और भी मॉलिक्यूल्स हैं पानी के, हैं या नहीं है, है ना, बिल्कुल है ना, इस साइड भी हैं और भी मॉलिक्यूल्स हैं, नीचे भी और भी मॉलिक्यूल्स हैं, और इधर भी और भी मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है। तो इस ऑब्जेक्ट की सरफेस पर केवल ये पार्टिकल टकरा रहे हैं और अपना फोर्स जो है वो इसकी सरफेस पर लगा रहे हैं, और वो पर यूनिट एरिया कैलकुलेट करेंगे, उसको हम प्रेशर बोलेंगे। बट ध्यान रखेंगे आप कि ये जो लेयर ऑफ पार्टिकल्स है इसके ऊपर ये पार्टिकल्स भी अपना फोर्स डाल रहे हैं, इन पार्टिकल्स पर ये पार्टिकल्स भी अपना फोर्स डाल रहे हैं, सिमिलरली इधर भी और इधर भी और इधर भी। दैट मीन्स ये जो सरफेस है इस ऑब्जेक्ट की, इस ऑब्जेक्ट की सरफेस पर जितना पानी टच हो रहा है केवल वही फोर्स नहीं डाल रहा है, उसके ऊपर जो पानी है उसका फोर्स भी लग रहा है उस पर। क्यों? क्योंकि पार्टिकल के पास क्या है, मास है, और अगर मास है तो पार्टिकल्स एक दूसरे के ऊपर भी फोर्स डाल रहे होंगे, तो वो एक कलेक्टिव फोर्स जो है वो इस सरफेस पर लग रहा होगा, ठीक है। तो प्रेशर अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को किसी मीडियम में रखते हैं ना, तो जो इमीडिएट सरफेस है केवल उसी का ही, उसी इमीडिएट सॉरी इमीडिएट सरफेस पर जो सराउंडिंग्स के पार्टिकल टच कर रहे होंगे केवल वही प्रेशर नहीं डालेंगे, उसके ऊपर जितना भी बंडल या कॉलम होगा, ठीक है, उसी सेम मीडियम का, वो सभी जो है वो उस पर प्रेशर डाल रहे होंगे। दैट मींस इन सभी पार्टिकल्स का प्रेशर जो है वो पड़ रहा होगा इस ऑब्जेक्ट पर, ठीक है। अब आप कहेंगे कि सर ये हमारे लिए रेलेवेंट क्यों है, अभी दो मिनट में आपको समझ आ जाएगा, पहले प्रेशर को ध्यान से समझ लीजिए, ठीक है। तो हमें अभी तक प्रेशर को लेकर क्या क्या पॉइंट क्लियर हुए कि pressure is nothing but force per unit area, है ना। अर्थ के ऊपर अगर कोई भी ऑब्जेक्ट होगी that will be present in certain medium, वो किसी ना किसी मीडियम में प्रेजेंट होगी। मान लीजिए इस मीडियम को आप air as well as water भी मान सकते हैं ना, दोनों मानकर अगर आप चलेंगे एयर या वाटर, तो इस ऑब्जेक्ट के सरफेस के, इस ऑब्जेक्ट की जो सरफेसेस हैं उसके इमीडिएट संपर्क में जो पार्टिकल्स हैं वो तो फोर्स डाल रहे होंगे, लेकिन हर पार्टिकल के ऊपर वाली जो लेयर होगी वो उस पर फोर्स डाल रही होगी। दैट मींस इस पूरे के पूरे सिस्टम का प्रेशर जो है वो इन सरफेसेस पर पड़ रहा होगा, ठीक है। प्रेशर इसी तरह काम करता है। अब चाहे आप किसी भी मीडियम में चले जाएं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप धरती के अंदर आ जाएंगे, है ना, इसको अगर आप मान लेते हैं कि ये क्या है, अर्थ के नीचे है। अगर आपने अर्थ के नीचे इस बॉक्स को अगर मान लीजिए दफनाया है, तो इसके ऊपर जितनी भी अर्थ मौजूद है, है ना, जितने भी सैंड के या रॉक के पार्टिकल्स मौजूद हैं, ये सभी इसकी सरफेस पर क्या डाल रहे होंगे, प्रेशर डाल रहे होंगे, ठीक है। सिंस ग्रेविटी जो है वो सबको नीचे की तरफ खींच रही है, तो ऑब्वियसली ग्रेविटी के असर की वजह से ऊपर वाले पार्टिकल्स का प्रेशर जो है वो ज्यादा होगा। नेवरदलेस हर सरफेस से जो है वो प्रेशर पड़ रहा होगा इस ऑब्जेक्ट पर। क्यों? Because pressure is force per unit area, और पार्टिकल्स जो है वो हर एक हर एक स्टेट ऑफ मैटर में पार्टिकल्स जो है वो एक दूसरे के ऊपर प्रेशर जो है वो डाल रहे होते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली अर्थ ने सभी पार्टिकल्स को अपने सेंटर की तरफ वो खींच रहा है, ठीक है। नहीं समझ आया? आइए कोई बात नहीं, आपको मैं अर्थ पे ले जाता हूं, क्लियर हो जाएगा, राइट। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर आपको आज के जो ये टॉपिक है ना, प्रेशर, प्रेशर बेल्ट्स और फिर उसके बाद ग्लोबल एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन, ये तीन टॉपिक जो मैं आपको कराऊंगा आज, दो सेशंस में करवाऊंगा, अगर ये आपको क्लियर हो गए ना अच्छे से, तो आगे आने वाले बहुत सारे टॉपिक्स या ऑलमोस्ट आप ये मान लीजिए क्लाइमेटोलॉजी के बाकी सभी टॉपिक्स जो हैं वो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। नॉट जस्ट क्लाइमेटोलॉजी, ओशियनोग्राफी समझने में भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब हम इस कहानी को एक बार अर्थ पर ले आते हैं, ठीक है। प्रेशर की कहानी को हमारी, ये है मान लीजिए हमारी अर्थ, है ना, और ये हमारी अर्थ का सेंटर, ठीक है। तो अर्थ क्या कोशिश करती है कि सभी ऑब्जेक्ट्स को अपने सेंटर की तरफ खींचे, that is how gravity works, है ना। अर्थ के सेंटर की तरफ सबको खींचा जा रहा है, है ना। सो अगर अर्थ की सरफेस के ऊपर क्या मौजूद है, है ना, इस तरह जो है वो कुछ कॉन्टिनेंट्स हैं, मान लीजिए ये वो कॉन्टिनेंट्स हैं, है ना, और अर्थ की सरफेस के ऊपर क्या है, ऐसे फिर पानी है जिनको हम ओशियंस बोलते हैं, राइट। तो अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल की वजह से जो सॉलिड है वो तो बिल्कुल चिपका हुआ है अर्थ के साथ, है ना, और जो लिक्विड है वो भी अर्थ ने अपनी सरफेस के पास पकड़ के रखा हुआ है लिक्विड को भी।
right, due to the gravitational pull. और जो एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर को भी अर्थ ने क्या किया हुआ है, पकड़ के, एक सेकेंड, एटमॉस्फेयर के लिए भी कलर हम ब्लू ही यूज कर लेते हैं। एटमॉस्फेयर को भी अर्थ ने पकड़ कर रखा हुआ है क्योंकि atmosphere is made of gas and gas is also what, gas भी जो है वो एक स्टेट ऑफ मैटर, मतलब क्या है, स्टेट ऑफ मैटर ही है, है ना। तो मैटर है तो पार्टिकल होगा, पार्टिकल है तो मास होगा, है ना, मास होगा तो अर्थ उसको खींचेगी। सो इस तरह अर्थ ने लैंड को भी पकड़ा, अर्थ की ग्रेविटी ने लैंड को भी पकड़ा हुआ है, वाटर को भी पकड़ा हुआ है और एटमॉस्फेयर को भी पकड़ा हुआ है, और सबको अपने सेंटर की तरफ वो खींच रही है। ठीक है, ध्यान से ये पॉइंट हमें समझ आ गया। अब आप बहुत ध्यान से देखिए, अब आपको मैं अर्थ की सरफेस के ऊपर ले जाता हूं। बिल्कुल ये हमारी अर्थ की सरफेस हुई है ना। हमारी अर्थ की सरफेस के ऊपर मान लीजिए कि ये आ गया पानी, है ना, इतना जो है वो पानी है, रख लीजिए, और इसके ऊपर जो है क्या है हमारा ये एटमॉस्फेयर, है ना, और नीचे क्या था हमारा ये लैंड मास है। डिफरेंट लेयर्स के बारे में जियोमॉर्फोलॉजी में बात कर लेंगे, है ना। ये अगर कॉन्टिनेंट आ गया और ये हमारा वाटर है और ऊपर हमारा क्या है एटमॉस्फेयर। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, ग्रेविटी सबको अपनी तरफ खींच रही है। ग्रेविटी लैंड को भी सेंटर की तरफ खींच रही है, वाटर को भी सेंटर की तरफ खींच रही है, एयर को भी सेंटर की तरफ खींच रही है, है ना। एयर सबसे हल्की है इसलिए हमारी अर्थ के सबसे आउटर मोस्ट लेयर है एयर, राइट। पानी जो है वो सरफेस के ऊपर है और लैंड इज बिलो वाटर, है ना। लैंड हमेशा पानी के नीचे होगा due to the gravitational pull. Otherwise आप कोशिश करके देख लीजिएगा, एक बाल्टी में पत्थर डाल के देखिए, पत्थर नीचे जाएगा और पानी ऊपर रहेगा ग्रेविटेशनल पुल की वजह से, ठीक है। नाउ अब जो मैं ऑब्जेक्ट की बात कर रहा था, वही ऑब्जेक्ट अगर आप यहां रखेंगे, है ना, अर्थ के सरफेस के नीचे, तो इसके ऊपर जितनी भी अर्थ होगी वो सभी जो है वो प्रेशर डाल रही होगी और ज्यादा प्रेशर जो है वो ऊपर वाले अर्थ का होगा, ठीक है। उसी आप ऑब्जेक्ट को अगर पानी में रखेंगे तो पानी जो है वो सभी डायरेक्शन से उस पर प्रेशर डाल रहा होगा, और उसी ऑब्जेक्ट को अगर आप एयर में रखेंगे तो एयर भी सभी डायरेक्शन से उस पर प्रेशर डाल रहा होगा। ये बेसिकली हम प्रेशर को समझ रहे हैं अभी कि प्रेशर क्या है, is nothing but force per unit area. और प्रेशर धरती के ऊपर किसी भी ऑब्जेक्ट पर एयर में भी लग रहा है, वाटर में भी लग रहा है और अर्थ के नीचे लैंड पर भी लग रहा है, ठीक है। ये तीन बेसिक चीजें हमने समझाई। और अर्थ ने, अर्थ की ग्रेविटी ने वाटर और एयर को जो है वो पकड़ कर रखा हुआ है। ये चीज आपको समझनी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नेक्स्ट चीज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। सो आज या क्लाइमेटोलॉजी वाले पार्ट में we are concerned with atmospheric pressure. पानी में कितना प्रेशर है वो हम ओशियनोग्राफी वाले टॉपिक में कवर करेंगे, है ना। जियोमॉर्फोलॉजी वाले पार्ट में कवर करेंगे कि अर्थ के अंदर जो है वो प्रेशर किस तरह काम करता है। But since we are here in clim, we are studying climatology, so we will be concern, we will be having the discussion about the atmospheric pressure only, right.
तो सबसे पहली चीज आपको क्लियर हो गई, pressure is force per unit area. Pressure धरती में एयर में भी लग रहा है, कोई भी ऑब्जेक्ट होगी अगर वो एयर में, जैसे आप इस समय एयर में हैं, है ना, आप अर्थ की सरफेस के ऊपर हैं, आप इस समय एयर पे हैं, तो एयर का जितना भी कॉलम है आपके ऊपर वो सभी आपके ऊपर जो है वो प्रेशर डाल रहा है, ठीक है। और सिंस ग्रेविटी काम कर रही है, gravity is the greater force here, जो साइड से लगने वाला प्रेशर है ना उसको हम इग्नोर कर देंगे, ठीक है, अदरवाइज साइड से भी लगता है प्रेशर। सो साइड से लगने वाले प्रेशर को हम इग्नोर कर देंगे, जो ग्रेविटेशनल पुल की वजह से जो मैटर को, गैस को पकड़ के रखा हुआ है अर्थ ने, वो गैस जो आपके ऊपर प्रेशर डाल रही है, हम उस प्रेशर को समझने की कोशिश करते हैं अब, ठीक है। आई होप यहां तक आपको पॉइंट क्लियर होगा, हुआ होगा, ठीक है। अब मैं आपको अर्थ की सरफेस और केवल हम एयर के बारे में बात करते हैं, है ना। अब मान लीजिए ये है अर्थ की सरफेस और इसके ऊपर जो है वो यहां तक है हमारा एटमॉस्फेयर। वैसे तो एटमॉस्फेयर की लिमिट नहीं है, हजार किलोमीटर तक हम मानते हैं कि एटमॉस्फेयर है, जनरली माना गया है, बट एटमॉस्फेयर की कोई ऐसी एज सच अपर लिमिट नहीं है कि यहां तक एटमॉस्फेयर फिक्स है फिर उसके बाद खत्म हो जाएगा, नहीं, वो स्पेस में मिक्स होता रहता है और कई बार कम भी होता रहता है, कई बार ज्यादा भी होता रहता है। थाउजेंड किलोमीटर के आसपास हमने लिया है, बट सिंस मेजॉरिटी ऑफ या all the, let's say all the climatic phenomena जो है वो ट्रोपोस्फेयर में हो रहे हैं, तो हम ट्रोपोस्फेयर से ज्यादा कंसर्न रहेंगे। Nevertheless we will consider here whole of the atmosphere, है ना। ये आप अर्थ की सरफेस के ऊपर है, कोई भी एक ऑब्जेक्ट है और अर्थ की ग्रेविटी ने इस एटमॉस्फेयर को जो है वो अपने सेंटर की तरफ खींच के रखा हुआ है, ठीक है। तो माय फ्रेंड्स, आपने अगर एक बेसिक पॉइंट पढ़ा होगा कि ग्रेविटी जो है वो ग्रेविटेशनल पुल क्या है, डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, है ना। डिस्टेंस जितना बढ़ता जाएगा ग्रेविटेशनल पुल उतना कम होता जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। सो दैट मींस ये कि अर्थ की सरफेस के पास, और ये मैंने पहले भी कई बार एक्सप्लेन किया है कि अर्थ की सरफेस के पास जो हैवियर पार्टिकल है वो पकड़ कर रखेगी अर्थ, है ना। सो दैट मींस गैस में भी या एटमॉस्फेयर में भी ज्यादातर एटमॉस्फेयर जो है वो कहां होगा आपका, अर्थ की सरफेस के नजदीक होगा। And with the increase of altitude the density of atmosphere will decrease. देखिए ये डेंसिटी ऑफ एटमॉस्फेयर जो है वो क्या होती जा रही है, डिक्रीज होती जा रही है, ठीक है। बहुत ध्यान से समझिएगा। खैर डेंसिटी वाले फंडे को हम अभी धीरे धीरे और क्लियर करेंगे, लेकिन एटमॉस्फेरिक प्रेशर किस तरह लगता है पहले हम वो समझ लेते हैं, राइट। अच्छा जी, ये आपका एटमॉस्फेयर है और ये हमारी एक ऑब्जेक्ट है और ग्रेविटी ने एटमॉस्फेयर को अपने पास पकड़ के रखा हुआ है। और हमने ये पिछले सेशंस में कवर कर लिया है कि अर्थ के सरफेस के नज़दीक एटमॉस्फेयर थिक है और फिर धीरे धीरे एटमॉस्फेयर की डेंसिटी कम होती रहती है with the increase in altitude. क्यों? क्योंकि as the altitude increases gravitational pull decreases और गैसेस जो हैं वो, मतलब जो लाइटर गैसेस हैं, जो हैवियर गैसेस हैं वो हमें नीचे मिलेंगी। Nitrogen, oxygen, water vapours, carbon dioxide और भी बहुत सारे जो पॉल्यूटेंट्स हैं, डस्ट पार्टिकल्स हैं, वो हमें अर्थ की सरफेस के नजदीक मिलते हैं ट्रोपोस्फियर में, है ना। और फिर स्ट्रेटोस्फियर में आपको जो है वो ऑक्सीजन, नाइट्रोजन डेफिनेटली मिलती है, लेकिन उनकी कंसंट्रेशन फिर कम होती जाएगी। Density, density of atmosphere will decrease with the increase in altitude. ये हम बिल्कुल बेसिक फंडा जो है वो पहले समझ चुके हैं, due to the effect of gravitational pull of earth, right. अब वापस आते हैं, ये ऑब्जेक्ट है अर्थ की सरफेस के ऊपर है, इसके ऊपर एटमॉस्फेयर है। एटमॉस्फेयर ने ग्रेविटी, एटमॉस्फेयर कैसे है, क्यों है? क्योंकि ग्रेविटी ने एटमॉस्फेयर को पकड़ के रखा हुआ है, ठीक है। अब अगर आप मान लीजिए कि एक कॉलम ऑफ एयर काट लें इस तरह, है ना, एक कॉलम ऑफ आप, आप एक एयर काट लेते हैं और ये है वो पर यूनिट एरिया, इस एरिया पर ये कॉलम ऑफ एयर जो है वो एक्ट कर रहा है। इस ऑब्जेक्ट को हटा देते हैं, इस पर यूनिट एरिया पर वो कॉलम ऑफ ऑब्जेक्ट जो है वो अगर एक्ट कर रहा है, ठीक है, अच्छा मैंने गलत बोल दिया, इस पर यूनिट एरिया पर वो कॉलम ऑफ एयर जो है वो कैसे प्रेशर डालेगा। यहां पर पार्टिकल्स जो है वो एयर के क्या होते जा रहे हैं, नीचे डेंस है और डेंसिटी ऊपर कम होती जा रही है। नेवरदलेस इन सभी पार्टिकल्स के पास क्या होगा, मास होगा। इनके पास मास होगा तो सबसे ऊपर वाले पार्टिकल्स अपने नीचे वाले पार्टिकल पर जो है वो क्या डाल रहे होंगे, प्रेशर। सेम गोज फॉर, और वो नीचे वाले पार्टिकल पर क्या डाल रहे होंगे, प्रेशर, है ना, उनसे नीचे वाले पार्टिकल पर क्या डाल रहा होगा। सो, हर एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल पर प्रेशर डाल रहा होगा और ये सभी पार्टिकल्स एक दूसरे पर जो प्रेशर डाल रहे हैं वो अर्थ की सरफेस के ऊपर आकर अगर आप चेक करते हैं पर यूनिट एरिया में, that will be your pressure, है ना, फोर्स पर यूनिट एरिया किसका हमने, that will be the atmospheric pressure. इस पर यूनिट एरिया में ये पूरा एयर का कॉलम है ना, पर यूनिट एरिया लिया ना हमने, इसीलिए इसके ऊपर वर्टिकली पूरा का पूरा एटमॉस्फेयर का जो एयर का कॉलम है वो हर एक particle from the top to the bottom, हर एक पार्टिकल एक दूसरे के ऊपर प्रेशर डाल रहा होगा और वो नेट प्रेशर जो है वो अर्थ की सरफेस पर लग रहा होगा। That will be known as the atmospheric pressure. और जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर हम एज अ ह्यूमन जो है वो हम फील करते हैं उसको हम वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो बोला जाता है ना, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर हम उसे कहते हैं, या हम वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो फील करते हैं, उसको वैल्यूज में मैं आगे आपको बताता हूँ कि उसकी वैल्यू कितनी है, बट यहाँ पर आपको बिल्कुल बेसिक फंडे प्रेशर के क्लियर होने चाहिए। Pressure is force per unit area. Earth पर प्रेशर जो है वो अर्थ के नीचे भी, पानी में भी और एयर पर भी लग रहा है। हम एयर के साथ कंसर्न्ड हैं इस समय क्योंकि हम क्लाइमेटोलॉजी पढ़ रहे हैं, तो हम एयर पर अगर एयर के साथ अगर हम देखें या एयर का हम प्रेशर देखें तो अर्थ की सरफेस पर पर यूनिट एरिया पर अगर आप एक कॉलम ऑफ एयर, एक कॉलम ऑफ एयर स्पेसिफिक का प्रेशर अगर आप नापेंगे, that will be the atmospheric pressure, right. And उसको हम एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोलते हैं because that is normal for us, और अस ह्यूमंस, हमारे लिए वो नॉर्मल है। लेकिन अगर आप उसे कैलकुलेट करेंगे, right, the atmospheric pressure is expressed in units of millibar. उसको अगर आप कैलकुलेट करते हैं या उसका अगर आप मेजरमेंट निकालते हैं तो आप मिली बार, वैसे तो बार में कैलकुलेट करते हैं हम, बट उसकी छोटी यूनिट है मिली, है ना, मिली बार में कैलकुलेट करेंगे। और एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो मैं बोल रहा हूं दैट इज रफली इक्वल टू 1013.2 मिली बार्स, या उसको आप मान लेते हैं, मतलब कैलकुलेशन को आसान करने के लिए आप 1000 मिली बार जो है वो मान सकते हैं, ठीक है। सो यहां से हमें क्या पता चला कि pressure per unit area, sorry force per unit area, air का कॉलम जो है वो अर्थ की सरफेस पर कितना लगा रहा है, 1000 मिली बार का प्रेशर लगा रहा है, ठीक है। ये सारे पार्टिकल्स मिलकर, ध्यान रखेंगे ये सारे पार्टिकल्स वाली बात मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि अर्थ के नजदीक जो पार्टिकल हैं केवल यही प्रेशर नहीं लगा रहे हैं, इनके, इन पार्टिकल्स के ऊपर उन, मतलब समझ रहे हैं, ये जो पार्टिकल्स हैं इनके ऊपर इन पार्टिकल्स का प्रेशर होगा, इनके ऊपर इन पार्टिकल्स का प्रेशर होगा, राइट। और ये नेट एक्यूमुलेटेड प्रेशर जो है वो हम कैलकुलेट करते हैं, जिसको हम एक एटमॉस्फेयर बोलते हैं। और एक एटमॉस्फेयर की वैल्यू कितनी होती है, 1000 मिली बार। और एग्जैक्ट वैल्यू आप देखेंगे तो 1013.2 मिली बार जो है वो आप रख सकते हैं वैल्यू। और ये हमने कैलकुलेट कैसे किया, मेजर कैसे करी, तो जो इंस्ट्रूमेंट है जिस, जिसकी मदद से हमने ये मेजर किया उसको बोलते हैं हम बैरोमीटर, ठीक है। सो प्रेशर को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो है वो यूज किया जाता है, बैरोमीटर, ध्यान रखेंगे आप। At sea level the average atmospheric pressure is 1013.2 millibar. अब ध्यान रखेंगे this is at sea level, 1013.2 millibar is at sea level, ठीक है। सी लेवल को हम इसलिए माना था, मैंने आपको पिछले टॉपिक में बताया था क्यों, क्योंकि अल्टीट्यूड की वजह से, नॉर्मल लैप्स रेट की वजह से टेम्परेचर जो है वो अलग-अलग रीडिंग्स देता है ना। सेम लैटिट्यूड पर दो प्लेसेस के टेम्परेचर जो है वो अलग हो सकते हैं ड्यू टू देयर ऑल्टीट्यूड। इसीलिए हम सी लेवल को जो है वो एक स्टैंडर्ड पोजीशन की तरह ट्रीट करते हैं। और अगर आपको पूरे अर्थ का अगर या पूरे अर्थ पर अगर आपको एक वैल्यू निकालनी हो कि कितना एटमॉस्फेयर का प्रेशर लग रहा है, तो हम स्टैंडर्ड लेकर चलते हैं सी लेवल को, ठीक है। इसीलिए मैंने रफली आपको कहा कि आप 1000 मिलीबार जो है वो मान सकते हैं, ठीक है। Due to gravity the air at the surface is denser and hence higher pressure. अब देखिएगा यहां पर मैं डिफरेंट फैक्टर्स की बात करूंगा, तो वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल वेरिएशन की बात करेंगे हम प्रेशर में ऑब्वियसली। अभी हमने सबसे पहले प्रेशर को समझा है ना, प्रेशर क्या है? It's nothing but force per unit area. Earth के ऊपर प्रेशर जो है वो लैंड में भी है, सी में भी है और एयर, एयर में भी है, क्योंकि सभी मैटर जो है वो एक दूसरे पर प्रेशर डाल रहे हैं, ठीक है। अब मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला था कि अगर ये ऐसे ऑब्जेक्ट होगी तो उसके साइड से भी प्रेशर लग रहा होगा, बट मैंने आपको बोला था ना ये साइड वाले प्रेशर को हम अभी अवॉइड करेंगे। क्यों? क्योंकि हम फ्लैट सरफेस के ऊपर, है ना, अर्थ की सरफेस के ऊपर जो है वो प्रेशर एयर का कैलकुलेट करने की या समझने की कोशिश कर रहे हैं। बॉडी में जो साइड से प्रेशर लग रहा है हम उसको अभी मतलब क्या बोल रहे हैं, अवॉइड करेंगे, राइट। खैर आई होप आपको ये बिल्कुल बेसिक फंडा एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है समझ आया होगा। एटमॉस्फेरिक प्रेशर हम सी लेवल पर ही क्यों कैलकुलेट करते हैं वो समझ आया होगा। सी लेवल पर 1013.2 मिलीबार एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, राइट। और atmospheric pressure is due to what? Due to the mass of gaseous particles, right. समझ रहे हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर किस वजह से है? Due to the mass of gaseous particle. I hope ये आपको समझ आया होगा, राइट। नाउ ये जो 1000 मिलीबार का प्रेशर हमारे ऊपर लग रहा है ना, वो हमारे लिए नॉर्मल है, इसीलिए मैंने आपको 1 एटमॉस्फेयर का, this is normal to us. क्या आपको फालतू बोझ जो है वो लग रहा है? 1000 किलोमीटर्स का एटमॉस्फेयर है, है ना। अगर 1000 किलोमीटर्स का एटमॉस्फेयर है तो कई टन्स में एयर है आपके ऊपर। अगर आप मान लीजिए यहां पर खड़े हैं तो आपके ऊपर कई टन एयर है, राइट। टन्स में वेट अगर नापें तो कई टन्स एयर है, but still that is 1 atmosphere for us, that is normal for us. क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी पर लगने वाला जो प्रेशर है उसको हमारी बॉडी जो है वो क्या कर रही है, अपने अंदर से भी प्रेशर जो है वो डाल रही है और वो इफेक्ट नेगेट हो जा रहा है, ठीक है। खैर उस, उस डायरेक्शन में हम नहीं जाएंगे। ब्लड प्रेशर वगैरह हम बायोलॉजी वाले पार्ट में आपको मैं समझाऊंगा कैसे काम करती है। हमारी बॉडी जो है वो अंदर से प्रेशर एग्जर्ट कर रही है, जिससे हमने एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इफेक्ट को निगेट कर रखा है, and that is normal for us, right. Same goes for marine animals. Marine animals जो पानी के अंदर और बहुत डेप्थ में रहते हैं, जैसे लॉबस्टर जो है वो, अ, सर्फ मतलब जो, अ, क्या बोलते हैं ओशन के बॉटम्स होते हैं या बॉटम में रहने वाले और भी कई सारे जानवर हैं, लॉबस्टर फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। उन्होंने शेल्स इसीलिए डेवलप कर रखे होते हैं ताकि पानी का देख लीजिए, ये तो हवा का ही कई टन्स में प्रेशर है, तो पानी का कितना ज्यादा होगा, पानी के पार्टिकल्स कितने ज्यादा नजदीक होते हैं, राइट। तो कई मीटर नीचे, कई सैकड़ों मीटर नीचे अगर कोई जानवर, कोई अगर मतलब मरीन एनिमल जो है वो, या मरीन कोई भी ऑर्गेनिज्म अगर रह रहा है पानी के नीचे, तो वो भी इस तरह का प्रेशर मैकेनिज्म डेवलप करते हैं कि उनकी बॉडी जो है वो पानी के पड़ने वाले प्रेशर को निगेट करती है, ठीक है। नेवरदलेस आगे बढ़ते हैं। Air pressure is measured with the help of a mercury, mercury barometer और दी एनेरॉयड बैरोमीटर। तो मैं आपको ये फिजिक्स वाले पार्ट में बताऊंगा कि मरकरी बैरोमीटर जो है वो किस तरह काम करते हैं, या एनेरॉयड बैरोमीटर या मॉडर्न बैरोमीटर्स किस तरह काम करते हैं। The pressure decreases with height, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फंडा है कि ऑल्टीट्यूड के साथ प्रेशर डिक्रीज करता है। आगे समझाऊंगा कैसे। At an elevation it varies from place to place and its variation is the primary cause of air motion, that is wind, which moves from high pressure area to low pressure area. इन दो स्टेटमेंट्स को अभी होल्ड करके रखो, इनको समझाता हूं आपको, फिर वापस आएंगे इस स्टेटमेंट में, राइट। सो अभी तक हमने प्रेशर क्या समझा, pressure is force per unit area, ठीक है। और एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना है, थाउजेंड मिलीबार है रफली, राइट। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है कि एयर का अगर आपको एक कॉलम यानी कि पर यूनिट एरिया अर्थ की सरफेस पर अगर आप कैलकुलेट करेंगे कि thousand kilometres, thousand kilometres of air particle जो है वो कितना प्रेशर डालेंगे, दैट इज थाउजेंड मिलीबार डालेंगे वो, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि एक किलोमीटर में एक मिलीबार प्रेशर होगा, ठीक है। क्यों नहीं है इसका मतलब, आइए आगे समझाता हूं मैं। सो हमने सबसे पहले प्रेशर को डिफाइन किया, व्हाट इज प्रेशर, राइट। अब हम समझते हैं कि अर्थ के ऊपर प्रेशर वेरिएट कैसे करता है, because we have to understand in geography the spatial and temporal variations. So दो तरह से वेरिएट करेगा, वर्टिकली वेरिएट करेगा एंड हॉरिजॉन्टली वेरिएट करेगा। तो सबसे पहले हम वर्टिकल वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर समझते हैं, then we will be understanding about the horizontal variation of temperature, oh sorry pressure, right. So अभी इस स्टेटमेंट में आपको बताया गया कि the pressure decreases with height. So vertical variation क्या है टेम्परेचर, अ, प्रेशर का, that with altitude pressure decreases, ये वर्टिकल वेरिएशन है। आइए समझते हैं क्यों, ठीक है। तो मान लीजिए ये है हमारी अर्थ की सरफेस, है ना, और ये मान लीजिए कोई माउंटेन है, ये प्लेन है, या मान लीजिए ये सी लेवल है, right, this is sea level, और ये स्लाइटली एलिवेटेड है, मान लीजिए it is an at an elevation of 5000 metres की एलिवेशन पर है ये पीक, ठीक है।
तो due to the act of या due to the gravitational force the gases that are present in our atmosphere, right, क्यों है वो प्रेजेंट? क्योंकि ग्रेविटी ने उनको पकड़ के रखा हुआ है। तो heavier the particle of gas, वो ज्यादा नजदीक रहने की कोशिश करेगा अर्थ के, राइट। सो दैट मीन्स ये कि अर्थ के बिल्कुल सरफेस के नजदीक जो है वो डेंसिटी सबसे ज्यादा होगी, ठीक है। And with the increase of altitude gravitational pull जो है पार्टिकल्स पर वो कम होता जाएगा, and with the increase of altitude the density of atmosphere will decrease. बिल्कुल सिंपल है। That is how the pressure variates with altitude. Because of the gravitational pull, जो गैसेस हैं, जो एटमॉस्फेयर है, वो अर्थ ने पकड़ के रखा हुआ है, है ना। And at the very bottom of the earth, मतलब एट द वेरी, uh, क्या बोलते हैं, near the earth surface, the concentration कह लीजिए या density of the atmosphere will be maximum and the density will decrease, density will decrease with the rise of altitude. Hence the pressure will decrease with the rise of altitude, because pressure is what? Force per unit area, and per unit area calculate करते हैं प्रेशर, ध्यान रखेंगे। सो पर यूनिट एरिया अगर आप किसी एयर कॉलम, किसी एयर कॉलम में प्रेशर अगर आप नोट करने चलेंगे, है ना, और अगर मान लीजिए आप 5000 मीटर पर आप एक बार प्रेशर नोट कर रहे हैं इस एरिया पर, राइट, और अगर एक बार आप सी लेवल पर प्रेशर अगर आप नोट करेंगे तो आपको डेफिनेटली प्रेशर में डिफरेंस नजर आएगा। क्या डिफरेंस नजर आएगा? बिकॉज यहां पर जो है वो क्या है, पार्टिकल्स ज्यादा है और इधर जो है वो पार्टिकल्स कम है, तो डेफिनेटली इधर प्रेशर जो है वो कम होगा और इधर जो है वो प्रेशर क्या होगा, ज्यादा, ठीक है। सो बेसिक ट्रेंड क्या है वर्टिकल वेरिएशन में, कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, बिल्कुल बेसिक ट्रेंड है कि with the increase of altitude the pressure decreases. Why so? Because with the increase of altitude the density of atmosphere decreases, hence number of particles of gaseous, number of gaseous particle decreases, hence the, uh, pressure also decreases, right? बिल्कुल सिंपल है। बट इसका न, इसी पॉइंट को एक्सप्लेन करने का ना एक, एक डिफरेंट तरीका भी है, आइए मैं आपको बताता हूं, बहुत ध्यान से देखिएगा। एक सेकेंड, एक ब्लैंक सरफेस चाहिए, यस। मान लीजिए ये है आपका सी लेवल, है ना, ठीक है, और ये है आपका ग्रेजुअल एलिवेशन, राइट। अभी तक हमने क्या समझा कि वर्टिकली वेरिएट कैसे कर रहा है, with the increase of altitude the pressure decreases, but how so? एक और एक्सप्लेनेशन देखिए। मान लीजिए this is the limit of our atmosphere, है ना, और अब हम बना लेते हैं columns. This is at sea level, है ना, ये कॉलम सी लेवल का है, ये मान लीजिए With the increase of altitude आपको डिफरेंट कॉलम्स देखने को मिल रहे हैं, है ना। ये एयर कॉलम्स हमने ले लिए, कितने एयर कॉलम्स हैं? 1, 2, 3, 4 एंड 5। देखिएगा अब प्रेशर कैसे वेरिएट करता हूं आपको मैं समझाता हूं, राइट। नाउ अब ये जो सारे एरिया है ना, these all areas are same, ठीक है। With the increase of altitude सारे एरिया जो है वो सेम है, है ना। बट यहां पर जो है वो एयर का वॉल्यूम क्या होगा, दिस इज एयर का वॉल्यूम 1, ये वॉल्यूम 2, ये वॉल्यूम 3, ये वॉल्यूम 4 एंड वॉल्यूम 5। वॉल्यूम में क्या ट्रेंड है, ये जो कॉलम है ना एयर का कॉलम, वॉल्यूम में क्या ट्रेंड है कि volume 1 is greater than volume 2 is greater than volume 3 is greater than volume 4 is greater than volume 5। क्यों? क्योंकि with the increase of altitude आप देख रहे हैं ना कि कॉलम की लेंथ जो है वो क्या होती जा रही है। With the increase of altitude the length of column is decreasing, hence the volume of air that that, uh, that one column के अंदर जितना वॉल्यूम ऑफ एयर है वो कम होता जाएगा, ठीक है। अगर वॉल्यूम कम होता जाएगा तो वेट की अगर आप बात करें तो वेट भी कम होता जाएगा क्योंकि पार्टिकल यहां पर कम है। जो कॉलम 1 है उसमें अगर मान लीजिए वेट 1 है, इधर वेट 2 है पार्टिकल का, इधर वेट 3 है कंबाइंड, इधर वेट 4 है और इधर अगर वेट 5 है, तो यहां पर क्या ट्रेंड देखने को मिलेगा आपको कि weight 1 is greater than weight 2 is greater than weight 3 is greater than weight 4 is greater than weight 5। यही ट्रेंड देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली जिसमें वॉल्यूम ज्यादा उसमें पार्टिकल ज्यादा है ना, जिसमें वॉल्यूम कम उसमें पार्टिकल कम। और हाइट की बात करें तो ऑब्वियसली ये एच वन जो है वो ऑब्वियसली ज्यादा होगा, है ना, एच टू उससे कम है, एच टू, एच थ्री उससे कम है, एच फोर उससे कम है, एच फाइव उससे कम है। तो अगर वॉल्यूम ज्यादा है, वेट ज्यादा है अगर पहले कॉलम में, तो पहले कॉलम में पार्टिकल्स की संख्या भी तो ज्यादा हुई, है ना। तो प्रेशर का ट्रेंड क्या होगा, पार्टिकल ज्यादा तो प्रेशर ज्यादा। So P one is greater than P two is greater than P three is greater than P four is greater than P five. ये बिल्कुल बेसिक ट्रेंड आपको प्रेशर में देखने को मिल जाएगा कि with the decrease in length of the column the number of particles will decrease on the same on the same area, number of particles will decrease किसके, एटमॉस्फेयर के, hence the pressure exerted by those particle will also decrease. So with the increase of altitude the pressure decreases. इसको एक्सप्लेन करने का दो तरीके हैं। पहला ये कि with the increase of altitude the number of particles decreases, है ना, in an atmosphere the number of particle decreases due to the gravitational pull, hence the pressure will decrease with the increase of altitude. दूसरे तरीके से कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं आप कि with the increase of altitude the length of column decreases, right, hence the number of particle decreases, hence the weight of particle decreases, hence the pressure decreases. So with the increase of altitude pressure decreases. ये ट्रेंड जो है वो आपको दोनों तरीके से समझ आ जाएगा। अगर ये पॉइंट क्लियर नहीं हुआ होगा तो एक बार रिवाइंड करके देखिएगा, कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। वही सेम बात है कि with the increase of altitude the pressure decreases, उसको दो तरीके से समझाया मैंने। पहला तो ये कि ग्रेविटेशनल पुल की वजह से पार्टिकल सरफेस के नजदीक जो है वो ज्यादा होगा, और दूसरा ये कि with the increase of altitude air column की लेंथ जो है वो कम होती जाएगी, पार्टिकल्स की संख्या कम होती जाएगी, हेंस प्रेशर भी कम होता जाएगा। ठीक है, सो ये बिल्कुल बेसिक जो है वो वेरिएशन हमने समझा किसमें, आ, क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेयर में, राइट। अब हम देखते हैं कि इसका इफेक्ट क्या होता है, पर, मतलब सॉरी प्रेशर वेरिएशन जो है वो है क्या, कुछ एक फैक्ट्स निकालते हैं। ये तो हमने समझ लिया कि ऑल्टीट्यूड की वजह से प्रेशर डिक्रीज हो रहा है, पहली चीज है ना, और दूसरा ये कि with the increase of altitude air column की लेंथ भी तो कम होती जा रही है, हेंस पार्टिकल कम होते जा रहे हैं, हेंस वेट कम होगा, हेंस प्रेशर कम होगा। बट ट्रेंड क्या है, तो ट्रेंड समझते हैं आइए। तो ये हमारी अर्थ की सरफेस है, ठीक है। अर्थ की सरफेस पर सी लेवल पर कितना है, अराउंड थाउजेंड मिली बार का, अगर सी लेवल पर अगर आप माने कि थाउजेंड मिली बार का प्रेशर है, सो जैसे ही अगर आप अर्थ की सरफेस से 5.5 किलोमीटर की हाइट पर आ जाते हैं, ठीक है, the the pressure decreases to 500 millibar, half हो जाता है प्रेशर। इतना असर है ग्रेविटी का, ठीक है, ग्रेविटेशनल पुल का इतना असर है कि 5.5 किलोमीटर तक पहुंचते ही आधा हो जाता है एटमॉस्फेयर, या एटमॉस्फेयर की डेंसिटी हाफ हो जाती है, क्योंकि एटमॉस्फेयर का प्रेशर भी हाफ हो गया, ठीक है। उसके बाद अगर आप 5.5 से या अर्थ की सरफेस से अगर आप 12 किलोमीटर तक अगर आप ऊपर जाएंगे तो 100 मिलीबार रह जाता है प्रेशर। अर्थ की सरफेस से अगर आप 50 किलोमीटर तक चले गए तो केवल एक मिलीबार रह जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। और ये सब हमने किससे नापा, हमने बैरोमीटर से नापा है ये, ठीक है, हमने मरकरी बैरोमीटर से नापा है कि 5.5 किलोमीटर में 500 मिलीबार रह गया, यानी कि 5.5 किलोमीटर तक आपका एटमॉस्फेयर आधा हो जाता है। इसका मतलब ये होता है कि जब आप मान लीजिए किसी माउंटेन पर अगर आप ट्रैक करने जा रहे हैं, है ना, किसी माउंटेन पर अगर आप ट्रैक करने जा रहे हैं मान लीजिए, ठीक है, सो जैसे ही आप 5.5 किलोमीटर पर पहुंचते हैं ना, तो आपको ऑक्सीजन की कमी होने लग जाती है। क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेयर आधा हो गया वहां पर, डेंसिटी एटमॉस्फेयर की हाफ हो गई, प्रेशर ही एटमॉस्फेयर का 500 मिली मिली बार हो गया। 12 किलोमीटर पर 100 मिली बार और 50 किलोमीटर पर 1 मिली बार हो जाता है। That means at 50 kilometre 99.9% pressure जो है वो क्या हो गया है, डिक्रीज।
सेम चीज आप कह सकते हैं कि एट 50 किलोमीटर 99.9% एटमॉस्फेयर जो है वो क्या हो जाता है, एंड हो जाता है, खत्म हो जाता है। मतलब एट 50 किलोमीटर 99.9% एटमॉस्फेयर प्रेजेंट है आपका, उसके ऊपर 50 किलोमीटर से ऊपर 1000 किलोमीटर तक केवल 0.01% ऑफ एटमॉस्फेयर है, ठीक है, इतना रेयर हो जाता है एटमॉस्फेयर। तो आप मुझे बताएंगे ये 50 किलोमीटर तक जो है वो एटमॉस्फेयर की कौन सी लेयर की लिमिट है, 50 से 55 किलोमीटर तक, ठीक है। So this is the variation in pressure with altitude. क्या वेरिएशन हमने डेटा में ऑब्जर्व किया कि at five, at 5.5 kilometre the atmospheric pressure reduces to half, that means it is around 500 millibar. At 12 kilometers the atmospheric pressure reduce, reduces to 100 millibar, right? That means 1/10 हो जाता है। And at 50 kilometers the atmospheric pressure reduces to 1 millibar, that means 99.9% reduction in pressure हो गया, ठीक है। That is why जब आप हाइकिंग करते हैं या ट्रैकिंग करते हैं, अगर आप किसी भी हिली एरिया में जाएं और अगर आप 5 किलोमीटर से ऊपर अगर राइज करेंगे तो वहां पर आपको ऑक्सीजन की कमी महसूस होने लग जाएगी। इसलिए जो हाई पीक्स को ट्रैक करते हैं लोग या हाई समिट्स तक पहुंचते हैं, वो ऑक्सीजन टैंक्स जो है वो अपने साथ ले जाते हैं, because with the increase of altitude obviously air जो है वो रेयर और रेयर होती चलती है, ठीक है। That is the vertical variation of pressure, यहां तक हमने समझा, ठीक है। सो आई होप आपको प्रेशर समझ आया होगा क्या है, है ना। उसके बाद आपको समझ आया होगा कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है। देन आपको समझ आया होगा कि वर्टिकली एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो किस तरह वेरिएट कर रहा है। So vertically atmospheric pressure is, क्या वेरिएशन है, with the increase of altitude the pressure is decreasing. उसको हमने दो तरीके से समझा, एक तो ग्रेविटेशनल पुल की वजह से और दूसरा एयर कॉलम की लेंथ डिक्रीज हो रही है। इन दो तरीके से हमने समझा। और फिर हमने फाइनली डेटा देखा कि एट 50 किलोमीटर्स 99.9% जो है वो प्रेशर डिक्रीज हो गया। दैट मीन्स केवल 1 मिली बार प्रेशर जो है वो रह जाता है at 50 kilometre of altitude from the surface of earth, और या सी लेवल से अगर आप 50 किलोमीटर तक ऊपर जाएंगे तो, ठीक है। So I hope vertical variation in pressure आपको क्लियर हुआ होगा। Now we will simply move towards the horizontal distribution या horizontal variation of pressure, right. Distribution of pressure on earth surface देखते हैं। Horizontal distribution of air pressure on the earth surface is closely related to that of temperature because of factors which control the distribution of temperature on earth's surface equally govern the distribution of pressure as well. देखिएगा, मैंने आपको कॉज एंड इफेक्ट का फंडा बताया था ना कि हीट की वजह से इंसुलेशन है, की वजह से टेम्परेचर है, की वजह से प्रेशर है।
तो जैसे जिस तरह का ट्रेंड आपको टेम्परेचर का नजर आएगा अर्थ के ऊपर, that same trend will carry for pressure. कैसे, आइए आगे आपको समझाता हूं। बट ये स्टेटमेंट जो हमने दो पढ़ी थी, इसको जो है वो इनमें से एक स्टेटमेंट अभी हमने क्लियर कर दी कि pressure decreases with height, that is the vertical variation in pressure हमने समझ लिया। गलती से मैंने शायद एक आधी बार टेम्परेचर बोल दिया, तो I apologise for that. At an elevation it varies from place to place and its variation is primary cause of air motion, that is wind which moves from high pressure area to low pressure area. तो यहां पर ये जो सेकंड पॉइंट है, यहां पर बेसिकली प्रेशर की वजह से विंड्स क्यों होती है ये एक्सप्लेन करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन विंड्स मैं ऑब्वियसली आपको नेक्स्ट टॉपिक में कराऊंगा, जब हम पहले एक बार प्रेशर को अच्छे से एस्टेब्लिश कर लें, देन ये स्टेटमेंट जो है वो आपको क्लियर हो जाएगी। ठीक है, now horizontal variation in pressure अगर हम अब समझेंगे तो हॉरिजॉन्टल वेरिएशन इन प्रेशर जो है वो सबसे पहली चीज हमें समझना पड़ेगा कि what are the factors behind the horizontal variation in pressure, and then we will understand the horizontal variation, right. Vertical variation में फैक्टर आपको पता चला, ग्रेविटी पहला फैक्टर है और दूसरा the length of air column, दो फैक्टर्स की वजह से वर्टिकली वेरिएट कर रहा है atmospheric pressure. But horizontal variation किस वजह से है एटमॉस्फेरिक प्रेशर में? तो पहला तो कारण है टेम्परेचर, और सबसे मेन कारण है टेम्परेचर, इंपॉर्टेंट है सबसे कारण, राइट। दूसरा फैक्टर आप मान सकते हैं ग्रेविटी, क्योंकि ग्रेविटी एटमॉस्फेयर को होल्ड करके रख रही है। अगर ग्रेविटी ही नहीं होगी तो एटमॉस्फेयर ही नहीं होगा, तो फिर किसका प्रेशर नापेंगे आप, है ना। नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट एक फंडा लगेगा, rotation of earth on its axis. Axis पर जो अर्थ रोटेट कर रही है उससे प्रेशर पर, उससे हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रेशर पर क्या वेरिएशन हमें देखने को मिल रहा है। उसके अलावा नेक्स्ट एक फंडा लगेगा यहां पर, ह्यूमिडिटी और ऑल्टीट्यूड तो हम पढ़ ही चुके हैं ना, ऑल्टीट्यूड के साथ वेरिएशन तो हम पढ़ ही चुके हैं। वहां पर ग्रेविटी और the length of air column, ये दो फैक्टर जो है वो हमने पढ़े थे। अब हम एक एक करके टेम्परेचर, ग्रेविटी, रोटेशन और ह्यूमिडिटी का क्या असर है हॉरिजॉन्टल वेरिएशन पर, उसको समझते हैं। ये कॉजिंग फैक्टर है ना, कॉजिंग फैक्टर अगर आपको क्लियर होंगे तभी आप इफेक्ट के रूप में जो प्रेशर बेल्ट्स हैं उनको अच्छे से समझ पाएंगे। इसीलिए देखिए इन टॉपिक्स को मैं इतना थोड़ा सा डिटेल में ले जाकर जो है वो पढ़ाने की कोशिश करता हूं, ताकि आप लोगों का ना बेसिक तैयार हो, आप फंडामेंटल्स ना भूलें। अगर फंडामेंटल्स आपके स्ट्रांग होंगे ना तो कॉम्प्लेक्स जो टॉपिक्स हैं उसको समझने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, ऑलराइट। सो अब एक एक करके देखते हैं। टेम्परेचर उठाते हैं सबसे पहले कि टेम्परेचर की वजह से प्रेशर जो है वो क्यों वेरी करता है और कैसे वेरी करता है। अब मैक्सिमम स्टूडेंट जो है वो आप बिल्कुल समझ गए होंगे कि टेम्परेचर की वजह से प्रेशर जो है वो हॉरिजॉन्टली कैसे वेरी कर रहा है। ठीक है, हॉरिजॉन्टल वेरिएशन क्या है या टेम्परेचर हम लिखते हैं पहले, है ना।
तो टेम्परेचर के लिए ग्लोब के ऊपर, अर्थ के ऊपर जनरल ट्रेंड मैंने आपको क्या बताया था कि क्या पढ़ा था हमने कि latitudes are inversely proportional to angle of incidence, angle of incidence is directly proportional to insolation, therefore latitudes are inversely proportional to insolation, and due to insolation there is a presence of temperature, and due to temperature there is there is a variation in pressure, है ना। सो, यानी कि कंक्लूजन क्या निकलता है कि with the increase of latitude, यहां पर जीरो डिग्री लैटिट्यूड है, इधर 90 डिग्री लैटिट्यूड है पोल्स पर, है ना, दोनों side he. So with the increase in latitude the insolation decreases, hence the temperature decreases. This is the general trend. That means temperature should be at maximum, temperature क्या होगा, मैक्सिमम होगा एट पोल्स और मिनिमम होगा, सॉरी मैक्सिमम होगा एट इक्वेटर एंड मिनिमम होगा at pole. Why? Because latitude is inversely proportional to insolation और latitude is inversely proportional to angle of incidence. यहां पर मिनिमम है एंगल ऑफ इंसिडेंस और यहां पर मैक्सिमम है angle of incidence of incident obviously क्या है, सोलर रेडिएशन, राइट। सो ये ट्रेंड हम ऑलरेडी समझते हैं। तो आइए एक बार अर्थ की सरफेस पर ले जाते हैं और फिर देखते हैं कि टेम्परेचर कैसे वेरिएट करता है। सो सेम ऑल्टीट्यूड वाला, सेम ऑल्टीट्यूड यानी कि सी लेवल पर ही मान लीजिए आप दो जगहों को कंसीडर करते हैं, this is area A and this is area B, and both of these areas are at same, मतलब सी लेवल पर ही है, लेकिन ये हो सकता है कि डिफरेंट लैटिट्यूड्स पर हो। क्यों? क्योंकि यहां पर जो है वो टेम्परेचर ज्यादा है, है ना, इधर टेम्परेचर जो है वो ज्यादा है और इधर टेम्परेचर कम है। हम देखेंगे कि प्रेशर कैसे वेरिएट करता है टेम्परेचर के साथ। तो इधर अगर टेम्परेचर ज्यादा होगा तो इस सरफेस के जस्ट ऊपर जो एयर का कॉलम होगा या एयर का जो पार्सल है, राइट, उसमें काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, है ना। इसकी काइनेटिक एनर्जी जो है वो क्या होगी, इंक्रीज होगी due to the conduction as well as convection process, right. Earth की सरफेस से ये हीट जो है वो एब्जॉर्ब करेगा। आस पड़ोस का जो एटमॉस्फेयर है वो क्या है, मान लीजिए आस पड़ोस का एटमॉस्फेयर ठंडा है, इस पार्टिकल के पास काइनेटिक एनर्जी है, ये पार्टिकल जो है वो एक्सपेंड करना चाहता है लेकिन इसके पास जगह नहीं है। क्यों? क्योंकि आस पड़ोस का एटमॉस्फेयर जो है उस पर प्रेशर डाल रहा है, ठीक है। तो ये पार्टिकल जो है उसके पास क्या चारा बचेगा, इसके पास एक ही चारा बचेगा कि ये क्या कर जाए, ये राइज कर जाए। तो मैंने आपको पिछले टॉपिक में एडियाबैटिक लैप्स रेट बताया था कि जैसे ही हीट होगा एयर का parcel and it will rise and it will expand. तो अगर यहां से ये एयर पार्सल जो है वो राइज कर गया, ठीक है, तो यहां से एयर मॉलिक्यूल्स जो है वो राइज कर गए ना, चले गए यहां से, राइट, राइज कर गया, that means यहां पर एयर मॉलिक्यूल्स के नंबर्स क्या हो गए, कम हो गए, अगर ये राइज कर गया तो एयर मॉलिक्यूल्स यहां पर क्या होंगे, कम हो गए ना ऑब्वियसली, क्योंकि ये एयर मॉलिक्यूल्स तो यहां पहुंच गए, इधर वाले एयर मॉलिक्यूल्स जो थे। तो अगर एयर मॉलिक्यूल्स कम हो गए, एयर पार्टिकल कम हो गए, तो उनका मास भी कम हो गया, मास कम हो गया तो उनका प्रेशर भी क्या हो गया, कम। Hence with the increase of temperature the pressure decreases. Why? Because the air it rises upwards. क्यों? क्योंकि आस पड़ोस में एक्सपेंड करने की जगह नहीं मिलती इसको, आस पड़ोस में जो है वो हाई प्रेशर होता है, ठीक है, और हाई प्रेशर जो है वो मतलब पार्टिकल को एस्केप नहीं करने देगा ना, जगह नहीं है उसके पास, तो उसके पास एकमात्र जगह बचती है ऊपर, क्योंकि ऊपर डेंसिटी कम होती है, इसलिए वहां पर वो आसानी से एस्केप कर जाता है। Hence the air will rise, जो कि मैंने आपको एडियाबैटिक लैप्स रेट बताया था। और अगर एयर राइज कर गई, एयर पार्टिकल मूव कर गया, तो यहां पर पार्टिकल्स की हो गई कमी, hence a low pressure zone is created. That is how pressure variates with temperature, है ना। और क्या ट्रेंड है कि with the increase of temperature the pressure decreases. Now at the same sea level, at एक डिफरेंट एरिया पर अगर मान लीजिए टेम्परेचर रिलेटिवली कम था, एरिया ए से एरिया बी में टेम्परेचर जो है वो कम था, तो एरिया ए में जिस तरह एयर राइज करी है, एरिया बी की एयर जो है वो उस तरह राइज नहीं करेगी, एयर जो है वो उसी लेवल पर बनी रहेगी क्योंकि टेम्परेचर कम है, है ना। Hence at area B the pressure is high, क्योंकि यहां पर एयर पार्टिकल्स जो है वो मौजूद हैं, हाई प्रेशर है। सो यहां पर क्या ट्रेंड देखने को मिलता है हमें कि with the decrease in temperature the pressure increases, because with the decrease in temperature the air will get what, cool down, उनकी काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी, वो ठंडे हो जाएंगे। अगर वो ठंडे हो जाएंगे, उनकी काइनेटिक एनर्जी कम है, तो पार्टिकल्स जो है वो क्या है, पास पास आ जाएंगे। पास आ जाएंगे तो मान लीजिए इस पार्सल ऑफ एयर के पार्टिकल्स अगर नजदीक आ गए टेम्परेचर कम होने की वजह से, तो इनका मास क्या हो गया, बढ़ गया, इनका मास बढ़ गया या वेट इनका बढ़ गया, तो अर्थ क्या है, इनको अपने पास खींच के रखेगी, तो ये अर्थ के सरफेस के नजदीक आएंगे, पार्टिकल नजदीक हैं, तो hence they will exert more pressure. So with the decrease in temperature the pressure increases and with the increase in temperature the pressure decreases. That is how pressure variates with temperature. ये बिल्कुल बेसिक फंडे हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा, बिल्कुल बेसिक फंडे हैं। इन्हीं बेसिक फंडों पर आगे मैं पूरा टॉपिक प्रेशर बेल्ट्स का बेस करने जा रहा हूं, ठीक है। छोटी छोटी चीजें आप नोट करते जाएं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सो पहली चीज हमने समझ ली कि टेम्परेचर क्या फैक्टर है, टेम्परेचर का क्या असर है। सेकंड पॉइंट क्या है, रोटेशन ऑफ अर्थ, है ना।
अर्थ के या ग्रेविटी की बात करते हैं, चलो पहले, या रोटेशन ऑफ अर्थ को पहले समझ लेते हैं, फिर ग्रेविटी की बात करते हैं, समझना ज्यादा आसान हो जाएगा, राइट। सो अर्थ जो है वो रोटेट कर रही है अपने एक्सिस पर, वेस्ट से ईस्ट की तरफ मूव कर रही है, and due to this rotational motion of earth, earth के ना, अर्थ एक कंप्लीट स्फीयर नहीं है फिर due to the rotational motion. क्यों? क्योंकि रोटेशनल मोशन की वजह से जो अर्थ का इक्वेटर वाला डायमीटर है ना, it is more than the polar diameter, है ना। जो इक्वेटर वाला डायमीटर है, मान लीजिए अगर ये अर्थ है, so the radius at equator is greater than radius at pole earth का। क्यों? क्योंकि अर्थ के रोटेशनल मोशन की वजह से अर्थ जो है वो थोड़ी सी बल्ज हो गई है, ठीक है। अगर अर्थ थोड़ी सी बल्ज हो गई है और यहां पर अगर डिस्टेंस ज्यादा है, तो डिस्टेंस और ग्रेविटी में क्या लेना देना है कि gravity is inversely proportional to distance. Distance घटेगा तो ग्रेविटी बढ़ेगी, डिस्टेंस बढ़ेगा तो ग्रेविटी क्या होगी, घटेगी, राइट। सो अभी हम रोटेशनल मोशन की बात करते हैं, फिर हम ग्रेविटी वाले पॉइंट पर आएंगे, राइट। ध्यान दीजिएगा, रोटेशनल मोशन की वजह से प्रेशर पर क्या असर पड़ रहा है। सो अर्थ जो है वो अपने एक्सिस पर क्या कर रही है, रोटेट कर रही है, है ना। ये पोलर रीजन है और ये है अर्थ का इक्वेटर, और अर्थ जो है वो इस तरह वेस्ट से ईस्ट की तरफ क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, that is angular speed. Angular speed आपको फिजिक्स वाले पोर्शन में डिटेल में कराऊंगा। इसका इंपैक्ट क्या देखने को मिलता है, मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है वो इस पॉइंट पर है और कोई व्यक्ति, यानी कि ये है 60 डिग्री लेटीट्यूड है और ये मान लीजिए क्या है, 0 डिग्री लेटीट्यूड है। कोई व्यक्ति अगर 0 डिग्री लेटीट्यूड पर हो, कोई व्यक्ति अगर 60 डिग्री लेटीट्यूड पर हो, राइट, तो दोनों ही व्यक्ति, या क्योंकि अर्थ मूव कर रही है, है ना, दोनों ही व्यक्ति 24 घंटे के बाद घूमकर इसी पोजीशन पर आ जाएंगे, है ना। ये व्यक्ति भी 24 घंटे के बाद घूमकर इसी पोजीशन पर आ जाएगा, ठीक है। बट अगर आप ध्यान से देखें तो इस व्यक्ति ने कम डिस्टेंस ट्रेवल किया, इस व्यक्ति ने ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया, बट एंगुलर स्पीड सेम है, है ना। या इस तरह पुट करूं कि इस व्यक्ति को भी 24 ही घंटे लगे इस पूरा राउंड चक्कर लगाने में, और इस व्यक्ति को भी 24 ही घंटे लगे ये पूरा एक चक्कर लगाने में, जबकि इसने डिस्टेंस ज्यादा ट्रेवल किया और इसने डिस्टेंस कम ट्रेवल किया, ठीक है। तो सेम टाइम क्यों लगा? Because of the more rotational speed. At equator the rotational speed is high as compare to higher latitudes, right. अगर आप 60 या 70 लैटिट्यूड पर अगर आप बैठे हैं तो 70 लैटिट्यूड पर रोटेशनल स्पीड स्लो होगी as compare to 0 degree latitude. That is why both of these, ये चाहे ये पॉइंट हो और चाहे ये पॉइंट हो, दोनों को ही 24 घंटे लगे वापस इनिशियल पोजीशन पर आने में, ठीक है। बट इस पॉइंट ने ज्यादा डिस्टेंस कवर किया और इसने कम डिस्टेंस कवर किया। क्यों? सॉरी उल्टा बोल दिया, इसने ज्यादा डिस्टेंस कवर किया और इसने कम डिस्टेंस कवर किया। क्यों? इसकी रोटेशनल स्पीड जो है वो ज्यादा है। अगर रोटेशनल स्पीड ज्यादा है एट इक्वेटर और इक्वेटर के ऊपर जो है वो क्या है, है ना, इस तरह एटमॉस्फेयर है, तो एटमॉस्फेयर भी एयर के, एटमॉस्फेयर भी अर्थ के साथ घूम रहा है, है ना, यहां पर भी एटमॉस्फेयर जो है वो घूम रहा है अर्थ के साथ। So at equator if rotational speed is more, so centrifugal force will also be more, ठीक है। So the air particles at equator, centrifugal force की वजह से अर्थ जो है वो उनको क्या करने की, मतलब रोटेशनल मोशन की वजह से ये पार्टिकल जो है वो एस्केप करने की कोशिश कर रहे होंगे, है ना। और यहां पर रोटेशनल स्पीड कम है तो ये पार्टिकल जो है वो कम फोर्स से एस्केप करने की कोशिश कर रहे होंगे, ठीक है। So due to the centrifugal force is more at equator, due to the more rotational speed, the air particles that are present above the equator, उनकी टेंडेंसी क्या रहेगी कि वो अर्थ को छोड़कर बाहर को निकल जाएं। इसीलिए यहां पर जो है वो क्या होगा, आपको जो एटमॉस्फेयर की थिकनेस है वो ज्यादा नजर आएगी, ये एटमॉस्फेयर जो है वो ज्यादा दूर तक स्पेस में फैला होगा, ठीक है। इधर एटमॉस्फेयर जो है वो ज्यादा दूर तक स्पेस में फैला होगा as compared to sub polar और पोलर रीजन्स, ठीक है। इस वजह से अगर एटमॉस्फेयर जो है वो उसकी, उसका ऑल्टीट्यूड अगर बढ़ गया, तो मैंने आपको दूसरा फैक्टर क्या बताया था कि अगर कॉलम की लेंथ बढ़ती है, ठीक है, है ना, सेम पार्टिकल अगर ज्यादा कॉलम में होंगे, यहां पर अगर एटमॉस्फेयर की ऑल्टीट्यूड अगर बढ़ता है तो पार्टिकल्स जो है वो ज्यादा रीजन में चले गए, तो प्रेशर क्या हो गया, कम हो गया यहां पर। सिंपल एज दैट, कोई ज्यादा जो है वो समस्या है ही नहीं। Due to the high rotational speed air will be thrown out outwards. अगर एयर पार्टिकल जो है वो ज्यादा दूर चले गए एक दूसरे से, आउटवर्ड थ्रो कर दिए गए, तो ऑब्वियसली प्रेशर जो है वो क्या हो गया, लो हो गया। सो एट इक्वेटर जो है वो एक लो प्रेशर जोन क्रिएट होगा एंड एट पोलर रीजन जो है वो एक हाई प्रेशर जोन क्रिएट होगा due to the rotational motion of earth. मुझे ऐसा लगता है कि शायद कुछ स्टूडेंट्स को समझने में अभी समस्या हुई होगी, ठीक है। एक बार मैं फिर से बताता हूं। अर्थ हमारी रोटेट कर रही है अपने एक्सिस पर, है ना, और इक्वेटर पर जो है वो रोटेशनल स्पीड ज्यादा है as compare to polar region.
ये हमारी अर्थ है, ये हमारी अर्थ का एक्सिस है, ये इक्वेटर है और ये पोलर रीजन है। At equator the rotational speed is more than as compare to pole, hence the centrifugal force is at equator is more than as compared to poles, hence the atmosphere is more thrown out as compared to poles, right? Atmosphere ज्यादा दूरी तक फेंका जाता है और अगर एटमॉस्फेयर को ज्यादा दूरी तक आपने फेंक दिया तो उसके पार्टिकल्स जो है वो ज्यादा बिखर गए, ज्यादा बिखर गए तो प्रेशर जो है वो क्या हो गया, कम। Hence due to the rotational motion of earth at equators, अगर आप कंपेयर करेंगे ओनली एट रोटेशनल मोशन की वजह से, at equator the pressure is less as compare to poles. But obviously ध्यान रखेंगे दिस रोटेशनल मोशन वाला जो फंडा है ये बहुत छोटा फैक्टर है, बहुत हल्का सा असर पड़ता है, क्योंकि अर्थ के equatorial as well as polar radius में कोई ज्यादा खास डिफरेंस है नहीं, ठीक है। नेवरदलेस ये एक फैक्टर है जिस वजह से प्रेशर में डिफरेंस क्रिएट होता है, राइट। बड़ा फैक्टर क्या है, टेम्परेचर है। इक्वेटर पर लो प्रेशर होने का, लो प्रेशर एरिया होने का बड़ा फैक्टर क्या है, ड्यू टू दी टेम्परेचर, क्योंकि इक्वेटर ज्यादा जो है वो इंसुलेशन रिसीव करता है। नेवरदलेस जो रोटेशनल मोशन है उस वजह से जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पैदा होता है वो भी अपना काम जो है वो कर रहा है। दैट इज वाई इक्वेटर पर जो है वो क्या है, लो प्रेशर जोन है, और पोलर रीजन में क्या है, हाई प्रेशर जोन है। बोथ ड्यू टू, मतलब majoritarily due to the temperature, but also rotational motion has some, uh, क्या बोलते हैं, role to play. So I hope rotational motion वाला पार्ट भी आपको, फैक्टर भी आपको समझ आया होगा, ठीक है। तीसरी बात करते हैं ग्रेविटेशनल पुल की, ठीक है। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है समझना आपके लिए, हो सकता है आपको रोटेशनल मोशन की अभी इतनी ठीक अच्छी समझ ना हो, क्योंकि मैंने एंगुलर स्पीड और एंगुलर मोमेंटम की बात करी, राइट, रोटेशनल, अ, स्पीड और एंगुलर मोमेंटम की बात करी, तो कोई बात नहीं, आगे आने वाले टॉपिक में, मतलब फिजिक्स में मैं आपको एंगुलर स्पीड क्या होता है, एक्सेलरेशन, मतलब अर्थ की मोशन का एक्सेलरेशन, ये सारी चीजें जो है वो समझाऊँगा, तब क्लियर हो जाएगा आपका, राइट। ग्रेविटी की बात करते हैं, अगला फैक्टर आता है आपका ग्रेविटी। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि at equator the radius is greater as compare to poles, right. Poles के कंपैरिजन में इक्वेटर पे रेडियस ज्यादा है, hence gravitational pull will be less at the equator as compare to poles. तो अगर आप एटमॉस्फेयर देखेंगे इक्वेटर के ऊपर, due to the gravitational pull अगर कम है तो एटमॉस्फेयर ज्यादा दूरी तक फैल जाएगा एज कंपेयर टू पोल्स, क्योंकि यहां पर ग्रेविटेशनल पुल जो है वो क्या है, ज्यादा है। हेंस अगर एटमॉस्फेयर ज्यादा ज्यादा दूरी तक फैल गया तो प्रेशर जो है वो क्या क्रिएट हुआ, लो। और एटमॉस्फेयर अगर कम दूरी तक फैल रहा है तो प्रेशर जो है वो क्या क्रिएट हुआ, हाई। नेवरदलेस टेम्परेचर एक बड़ा फैक्टर है, both in rotational motion as well as in gravity, as well as gravity दोनों जो है वो अपना रोल अदा कर रहे हैं लो प्रेशर और हाई प्रेशर क्रिएट करने में। लेकिन ज्यादा बड़ा फैक्टर अभी भी क्या है, टेम्परेचर है, आपको ध्यान रखना है, राइट। इसलिए टेम्परेचर की वजह से जो है वो एटमॉस्फेयर हमें ज्यादा, एटमॉस्फेयर की ऑल्टीट्यूड हमें यानी कि 16 से 18 होता है ना, जैसे अगर आप ट्रोपोस्फेयर की भी बात करें तो 16 से 18 किलोमीटर पोल पर, सॉरी इक्वेटर पर है, और 6 से 8 किलोमीटर ही क्या होता है, पोल्स पर होता है, है ना। तो that is due to temperature. लेकिन ग्रेविटी और रोटेशनल मोशन का भी हाथ है। ये ऑल्टीट्यूड बढ़ाने में, इक्वेटर पर ऑल्टीट्यूड इसीलिए बढ़ता है क्योंकि रोटेशनल मोशन की वजह से एयर ज्यादा दूर तक फेंक दी जाती है, ठीक है। पोल में रोटेशनल मोशन जो है वो स्लो होता है रिलेटिवली इक्वेटर के, तो एयर कम दूरी तक फेंकी जाती है। दूसरा पॉइंट, ग्रेविटी जो है वो पोल्स पर ज्यादा है, इसलिए एयर को वो पकड़ के रखता है, ठीक है। ग्रेविटी इक्वेटर पर पोल्स के मुकाबले कम है, इसलिए एयर जो है वो ज्यादा दूर तक एस्केप कर सकती है। बट टेम्परेचर जो है वो ज्यादा बड़ा फैक्टर है, इक्वेटर पर टेम्परेचर ज्यादा है, इसलिए एयर जो है वो कन्वेक्शनल जो मोशन है एयर का वो ज्यादा हाइट तक है एज कंपेयर टू पोल्स। मैंने आपको एक डायग्राम में बताया था ना कि एट ये जीरो डिग्री लेटीट्यूड है, ये 90 डिग्री लेटीट्यूड है, यहां पर 16 से 18 किलोमीटर और इधर 6 से 8 किलोमीटर। क्यों? क्योंकि यहां पर टेम्परेचर ज्यादा होने की वजह से एयर जो है वो ज्यादा हाइट तक राइज करती है as compare to this region. But also gravity and rotational motion play their role, ठीक है। अब जहां तक जितनी हाइट तक एटमॉस्फेयर राइज करेगा, अगर एटमॉस्फेयर अगर ज्यादा हाइट तक राइज कर रहा है तो यहां पर प्रेशर कम होगा। क्यों? क्योंकि जो पार्टिकल्स है ना, अगर पानी है, अगर मतलब लिक्विड जैसा स्टेट है अगर, तो पार्टिकल्स क्लोजली पैक्ड हैं। बहुत ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए इस वेसल में पानी है और इस वेसल में एयर है, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बोला है कि एक एयर और ये सरफेस पर अगर हम प्रेशर जो है वो कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, है ना, यहां तक जो है वो पानी है और यहां तक जो है वो इस पूरे में एयर होगी ऑब्वियसली, ठीक है। सो मैं पानी के पार्टिकल्स जो हैं वो एयर के मॉलिक्यूल्स के मुकाबले रिलेटिवली बहुत ज्यादा नजदीक होते हैं, तो सभी पार्टिकल्स एक दूसरे के ऊपर प्रेशर डाल रहे होंगे और आपको नेट एक्यूमुलेशन उस प्रेशर का इस सरफेस के ऊपर महसूस होगा।
बट एयर के केस में ऐसा नहीं है, ठीक है। एयर के केस में क्या होगा कि ज्यादा से ज्यादा मान लीजिए यहां तक के पार्टिकल्स जो हैं वो अपना प्रेशर डाल रहे होंगे, उसके ऊपर के जो पार्टिकल्स हैं वो कम प्रेशर डाल रहे होंगे। क्यों? क्योंकि वो बहुत दूर हो जाएंगे फिर, राइट, सरफेस से बहुत ज्यादा दूर हैं, वो इतना मोशन ही नहीं है उनके पास, या वो इतना दूर दूर हैं, ठीक है, कि वो प्रेशर डाल ही नहीं पा रहे। That is why at equator, equator पर जो एटमॉस्फेयर है हमारा उसका प्रेशर जो है वो कम होगा as compare to pole, right. अगर आप ऑल्टीट्यूड की ही बात करें, क्यों? क्योंकि पार्टिकल्स जो है वो जो अपर लेयर है, है ना, थाउजेंड किलोमीटर्स की बात कर रहे हैं ना हम, ठीक है, ये तो बीस किलोमीटर्स है। अगर मान लीजिए यहां पर अगर आप थाउजेंड किलोमीटर्स अगर एटमॉस्फेयर है तो आप ये मान के चलें कि जो फिफ्टी किलोमीटर्स तक का एटमॉस्फेयर है उसी का ही प्रेशर पड़ रहा है, उसके ऊपर वाला जो एटमॉस्फेयर है उसका तो प्रेशर पड़ ही नहीं रहा, है ना। बट यहां पर एटमॉस्फेयर की जो ब्रेथ है वो क्या है, कम है, है ना। एटमॉस्फेयर जो है वो ज्यादा विड्थ नहीं है पोल्स पर, तो ज्यादा पार्टिकल्स जो है वो नजदीक है, हेंस प्रेशर भी बढ़ जाता है। तो ये छोटी छोटी इंट्रिकेसीज है, आपको ध्यान रखना है। I hope ज्यादा कंफ्यूजिंग जो है वो नहीं होगा, कोई बात नहीं, इवेंचुअली ये सारे पॉइंट्स जो है वो आपको क्लियर हो जाएंगे। I hope अभी भी आपको क्लियर ही होंगे, कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। और जो रेगुलरली स्टूडेंट इन सेशंस को अटेंड कर रहे हैं, पीछे से देखते हुए आ रहे हैं, उनको ये सारे पॉइंट्स ऑब्वियसली क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। अच्छा, लास्ट तभी मैं बोलता हूं कि पिछले सेशंस देखते आए आप, ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। अब जैसे मैंने ये सोलह अठारह किलोमीटर और छह से आठ किलोमीटर वाला पॉइंट रखा, अगर आपने पिछला सेशन अटेंड किया होगा वो, तो उसमें आपने अच्छे से समझा होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, है ना। हीट बजट वाले टॉपिक में, इंसुलेशन वाले टॉपिक में, इन सारे पॉइंट्स पर हमने बात ऑलरेडी करी है। नेक्स्ट फैक्टर आता है हमारा, दैट इज ह्यूमिडिटी, कि ह्यूमिडिटी की वजह से प्रेशर कैसे वेरी करता है। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। अब यहां पर मैक्सिमम बच्चे जो हैं वो आप लोग थोड़े से जो है वो कंफ्यूज हो जाएंगे, ध्यान दीजिएगा। ये हमारा एरिया ए है और ये हमारा एरिया बी है, ठीक है। एरिया ए की कंडीशन ये है कि यहां पर ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा है और एरिया बी में ह्यूमिडिटी जो है वो क्या है, कम है, है ना। यानी कि एरिया ई ए के ऊपर जो एयर है उसमें ह्यूमिडिटी ज्यादा है, एरिया बी के ऊपर जो एयर है उसमें ह्यूमिडिटी जो है वो क्या है, कम। अब आपके दिमाग में पहला पॉइंट क्या आएगा कि अगर ह्यूमिडिटी ज्यादा का मतलब क्या है कि वाटर वेपर ज्यादा प्रेजेंट है, वाटर वेपर ज्यादा है, इसका मतलब क्या है, वाटर वेपर के पार्टिकल ज्यादा है। अगर पार्टिकल ज्यादा है so that means obviously mass ज्यादा होगा, है ना, तो प्रेशर जो है वो ज्यादा होना चाहिए। ये बिल्कुल बेसिक पॉइंट आपके दिमाग में आया होगा कि ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो पार्टिकल ज्यादा है, पार्टिकल ज्यादा है तो प्रेशर ज्यादा है, ह्यूमिडिटी कम है तो पार्टिकल कम है, पार्टिकल कम है तो प्रेशर कम है। सेंस बनती है ना इस लॉजिक की? मैं आपको बताता हूं, इस लॉजिक की सेंस बिल्कुल नहीं बनती। अगर आपने ऐसा एज्यूम किया तो बिल्कुल गलत है आप। आइए समझाता हूं क्यों, ठीक है।
अच्छा, एयर को, एयर के अगर कंस्टिट्यूट्स आप देखें और अगर आप रफली कैलकुलेट करें तो 4 पार्ट्स नाइट्रोजन है और 1 पार्ट ऑक्सीजन है। 4 पार्ट N2 मॉलिक्यूल है और 1 पार्ट O2 मॉलिक्यूल है। N2 मॉलिक्यूल का एटॉमिक मास कितना होता है, ठीक है, AMUs में अगर आप N2 मॉलिक्यूल्स का एटॉमिक मास निकालेंगे तो ये निकलेगा आपका 28 और ऑक्सीजन का कितना होगा 32, राइट। तो अगर आप एक मोल ऑफ एयर का मास अगर आप निकालें, ठीक है, तो that will be 4 into twenty eight plus 1 into thirty two over 5, which will be somewhere around 29 AMUs, ठीक है। एटॉमिक मास यूनिट में ही अगर आप करें, मोल की बात छोड़ दीजिए, एटॉमिक मास यूनिट पे ही करें तो 29 AMU होगा, ठीक है। और वहीं पर ही एक वाटर के मॉलिक्यूल का वजन कितना होता है, वाटर के मॉलिक्यूल का वजन होगा कितना, H2O का, 2 हाइड्रोजन का, 16 ऑक्सीजन का, तो 18 AMU होगा। तो अब मेरे फ्रेंड्स मुझे एक बात बताइए कि अगर ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो कौन से पार्टिकल ज्यादा हैं, वाटर वेपर के, है ना। तो ऐसा नहीं होगा कि ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो वाटर वेपर और ऑक्सीजन नाइट्रोजन साथ में एग्जिस्ट कर रहे होंगे, नहीं। अगर ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो वाटर वेपर ज्यादा है, और वाटर वेपर अगर ज्यादा है तो उन्होंने अपने जितने नंबर्स में वो हैं उतने नंबर्स की नाइट्रोजन ऑक्सीजन को रिप्लेस कर दिया। दैट मींस अगर इस एरिया में ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो यहां पर H2O मॉलिक्यूल ज्यादा है as compare to N2 and O2, और अगर यहां पर ह्यूमिडिटी कम है तो यहां पर H2O मॉलिक्यूल्स कम है as compare to N2 and O2। तो अब ध्यान से देखिए, एट अ हाई ह्यूमिडिटी, ऐसा, ऐसा रीजन जहां पर ह्यूमिडिटी ज्यादा हो वहां पर 18 AMU वाले पार्टिकल ज्यादा हैं एज कंपेयर टू 29 AMU वाले पार्टिकल। और जहां पर ह्यूमिडिटी कम है वहां पर 29 AMU वाले पार्टिकल ज्यादा है एज कंपेयर टू 18 AMU वाले पार्टिकल, एटॉमिक मास यूनिट, ठीक है। So with the increase of humidity the pressure actually decreases, क्योंकि अगर आप किसी एक कॉलम ऑफ एयर के वजन को अगर आप नापेंगे, अगर उसकी ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो वहां पर वाटर मॉलिक्यूल ज्यादा होगा या वाटर वेपर वहां पर ज्यादा होंगे, ऑक्सीजन नाइट्रोजन जो है वो कम होगी, हेंस कम वजन का पार्टिकल जो है वो ज्यादा है संख्या में, हेंस मास जो है वो रिलेटिवली कम होगा। अगर आप सेम कॉलम ऑफ एयर एक ऐसे एरिया का कैलकुलेट करें, एक सेम कॉलम ऑफ एयर का मास किसी ऐसे एरिया का कैलकुलेट करें जहां पर ह्यूमिडिटी कम है, हेंस नाइट्रोजन ऑक्सीजन के पार्टिकल ज्यादा होंगे, यानी 29 वाले पार्टिकल्स ज्यादा होंगे as compare to 18 AMU। Hence यहां पर जो है वो क्या होगा, यहां पर मास अगर कहें तो ज्यादा है एयर का, इधर मास जो है वो एयर का क्या होगा, रिलेटिवली कम होगा। अगर आप सेम वॉल्यूम ऑफ एयर का कॉलम एरिया ए और एरिया बी से उठाएं तो due to the increase of humidity at area A the mass of air column will be less because of the more presence of water particles, right, as compare to nitrogen and oxygen. Hence अगर मास कम है तो उनका वेट भी कम होगा और अगर वेट कम है तो उनका प्रेशर भी क्या होगा, कम। So at a high humidity zone the pressure is low, at a low humidity zone the pressure is high. ये जो मैंने आपको फैक्टर बताया ना, humidity, gravity, rotational motion and temperature, ये चारों फैक्टर्स जो हैं वो आपको आगे आने वाले टॉपिक्स में बहुत ज्यादा मदद करेंगे। आपको लगेगा कि सर ये कैसे टॉपिक्स है, इसमें तो बहुत सारी खिचड़ी है, फैक्चुअल नॉलेज तो अभी तक आई ही नहीं। देखिए फ्रेंड्स, कॉन्सेप्ट डेवलप करें पहले, फंडामेंटल्स डेवलप करेंगे तभी आगे आने वाले टॉपिक्स आपको बहुत डिटेल में समझ आएंगे, ठीक है। सो ह्यूमिडिटी की वजह से प्रेशर में वेरिएशन आपको समझ आया कि जहां पर ह्यूमिडिटी ज्यादा वहां पर प्रेशर कम, जहां पर ह्यूमिडिटी कम वहां पर प्रेशर जो है वो ज्यादा। तो एक बार अब फाइनली जो है वो कंक्लूजन्स क्रिएट करते हैं डिफरेंट फैक्टर्स के कि क्या कंक्लूजन जो है वो निकल कर आते हैं। तो टेम्परेचर के साथ क्या कंक्लूजन है कि with the increase of temperature the pressure decreases, है ना, and with the decrease of temperature the pressure increases, right. ये टेम्परेचर के साथ है। ग्रेविटी के साथ क्या रिलेशन, ग्रेविटी के साथ जो है वो क्या वेरिएशन निकल कर आता है कि जहां पर ग्रेविटी ज्यादा वहां पर प्रेशर भी ज्यादा, है ना, क्योंकि वहां पर पार्टिकल्स भी ज्यादा। जहां पर ग्रेविटी कम वहां पर प्रेशर भी कम, ठीक है। और अर्थ में ग्रेविटी ज्यादा कहां है, पोल वाले रीजन में। ग्रेविटी कम कहां है, इक्वेटर वाले रीजन में, राइट। अच्छा, तीसरा रोटेशनल मोशन से क्या हमें कंक्लूजन निकल के आया कि एट पोल्स, पोल पोजीशन में रोटेशनल स्पीड जो है वो, या कंक्लूजन निकालते हैं, जहां पर रोटेशनल स्पीड ज्यादा वहां पर प्रेशर कम, और जहां पर रोटेशनल स्पीड कम वहां पर प्रेशर ज्यादा। रोटेशनल स्पीड जो है वो ज्यादा कहां है, एट इक्वेटर, तो प्रेशर कम कहां है, एट इक्वेटर। रोटेशनल स्पीड कम कहां है, एट पोल्स, तो प्रेशर ज्यादा कहां है, पोल्स पर। और ह्यूमिडिटी की अगर आप बात करें तो with the increase of humidity the pressure decreases and with the Decrease in humidity the pressure increases. ये जनरल ट्रेंड है टेम्परेचर वेरिएशन में, ठीक है। इस पर प्री में सवाल बनता है, बनता आया है, बनेगा भी आगे, आगे आने, आगे आने वाले सालों में, ठीक है। इन छोटी छोटी एंट्री केसेस पर सवाल बनता है घुमा फिरा कर, एज वेल एज मेंस में भी बनता है इन पर सवाल। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, प्रेशर का वेरिएशन अगर आप समझ गए, ठीक है, क्योंकि देखिए इसमें हम आगे चलते चलते हम रोटेशनल मोशन की भी बात करेंगे बहुत जगहों पर विंड्स के लिए, ग्रेविटी की बात करेंगे हम विंड्स के लिए, टेम्परेचर तो ऑब्वियसली आएगा ही, सबसे मेन फैक्टर क्योंकि टेम्परेचर ही है। प्रेसिपिटेशन में हम ह्यूमिडिटी की बात करेंगे। तो अगर ये ट्रेंड आपको पता है सारे, तो आगे आने वाले टॉपिक्स आपके लिए बहुत ही ज्यादा क्या हो जाएंगे, आसान, ठीक है। सो आई होप आपको ये चार वेरिएशंस जो हैं वो बिल्कुल अच्छे से समझ आए होंगे, है ना। Horizontal variation of temperature, sorry horizontal variation of pressure with temperature, gravity, rotational motion and humidity. आइए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम कहानी को ले जाते हैं प्रेशर बेल्ट्स पर। यहां पर हमारा प्रेशर हो जाता है खत्म। अब हम कहानी को ले जाएंगे प्रेशर बेल्ट्स पर। हम समझने की कोशिश करेंगे कि प्रेशर बेल्ट्स जो है वो क्या है और किस तरह काम करती हैं, ठीक है। सो अभी तक हमने क्या कंक्लूड किया है इन सबसे, इन चार कंक्लूजन से आप ध्यान से देखिए कि टेम्परेचर जो है वो ज्यादा कहां है, पोल्स पे है, है ना। ग्रेविटी भी ज्यादा कहां है, सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, टेम्परेचर ज्यादा कहां है, नॉट पोल बट इक्वेटर, है ना। ग्रेविटी भी ज्यादा कहां है, इक्वेटर। रोटेशनल स्पीड भी ज्यादा कहां है, इक्वेटर पर। अभी ह्यूमिडिटी को अवॉइड करते हैं, इन तीन पॉइंट्स को ध्यान रखते हैं कि at equator due to temperature, gravity and rotational speed, तीनों केसेस में प्रेशर देखिए क्या है, लो है। So at equator there is a low pressure area या लो प्रेशर जोन है इक्वेटर बेसिकली, है ना। और तीनों में ही टेम्परेचर की बात करें तो लोएस्ट कहां है, पोल्स पर, तो प्रेशर भी कहां पर ज्यादा है, पोल पे। ग्रेविटी भी ज्यादा कहां है, क्या बोलते हैं, पोल पर, राइट। ग्रेविटी ज्यादा कहां है, पोल पर, तो प्रेशर भी ज्यादा कहां है, पोल पर। रोटेशनल स्पीड कम कहां है, पोल पर, तो प्रेशर भी ज्यादा कहां है, पोल पर। तो इक्वेटर और पोल में ये रिलेशन निकल कर आता है ना, दो पोल्स हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। इक्वेटर और पोल पर हमें यह रिलेशन देखने को मिल रहा है कि due to the temperature, rotational speed and gravity, there is a low pressure zone around equator and there is a high pressure zone around poles. So that means high pressure और low pressure at equator and poles, and since temperature is the main factor, बाकी तीनों में से टेम्परेचर सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। So it is safe to say that at poles as well at, as well as equator the pressure zones are created due to the temperature, or you can say these pressure zones are thermally induced. So at North Pole, at equator and at South Pole, the pressure zones are created. The pressure zones thus created are thermally induced, और जिनको हम क्या कहते हैं, है ना। अब सिंस ये जोन्स हैं, राइट, सो इक्वेटर की अगर हम बात करें, सीधा बनाएं अगर इक्वेटर, तो वो जीरो डिग्री लैटिट्यूड अगर आप लेकर चलें, और अगर आप प्लस माइनस दस डिग्री लैटिट्यूड अगर आप लेकर चलते हैं इक्वेटर पर, तो ये एक आपको जोन मिलेगा इक्वेटर पर, which is a equatorial low pressure. And since ये जोन पूरे अर्थ को जो है वो रैप कर रहा है, तो एक बेल्ट जैसे आपको रैप करती है पूरी तरह, तो इसको हम बोलते हैं equatorial low pressure belt. Same goes for poles. Poles में जो है वो आपको क्या देखने को मिलेंगे, polar, polar high pressure belt देखने को मिलेंगी। साउथ पोल में भी पोलर हाई प्रेशर बेल्ट देखने को मिलेंगी। And these three belts at equator and two at the poles are thermally induced. किसकी वजह से हैं इंड्यूस्ड, राइट? हीट की वजह से ये दो जोन्स जो हैं वो पैदा हो रहे हैं, ठीक है, पहली चीज। उसके अलावा हमारे पास और भी बेल्ट्स हैं, ऐसा नहीं है हमारे पास ये केवल तीन ही बेल्ट्स हैं। प्रेशर बेल्ट्स जो है वो हमारे पास और भी हैं। ये हमारी अर्थ है, ये हमारी इक्वेटर पर क्या है, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है ना। पोल्स पर क्या है हमारी, पोलर हाई प्रेशर बेल्ट्स हैं, right, high pressure belts. This is at zero degree latitude. At thirty degree both at north and south, around thirty degree, because ये जो है वो फिक्स नहीं है, ये वेरी करते रहते हैं, बट थर्टी जो है वो मीन लेकर चलते हैं। And also at sixty both at north and south, this is sixty degree north, north, this is south and this is sixty degree south. There are also two other belts present. At equator it's equatorial low pressure belt. Low pressure के कारण क्या है, टेम्परेचर, ग्रेविटी एंड Temperature, gravity and rotational speed, है ना, जिसमें मेन कारण क्या है? टेम्परेचर है। आगे समझेंगे क्यों। नेक्स्ट टॉपिक में आपको मैं ये सारे के सारे जो है वो प्रेशर बेल्ट्स पैदा कैसे होते हैं वो आपको बताऊंगा। इस टॉपिक में केवल मैं आपको लास्ट में समझा दे रहा हूं कि ये कौन-कौन से हमें प्रेशर बेल्ट्स देखने को मिलते हैं। At 30 degree north and 30 degree south, this region, this region is known as sub tropical region. तो sub tropical high pressure belt हमें देखने को मिलती है यहां पर, sub tropical high pressure belt. Similarly southern hemisphere में भी sub tropical high pressure belt देखने को मिलती है near 30 degree north and 30 degree south. That doesn't mean कि एग्जैक्ट 30 डिग्री लेटीट्यूड पर प्लस माइनस 5 या 7 डिग्री आप प्लस माइनस मान सकते हैं। आगे मैं आपको वेरिएशन समझाऊंगा क्या होती है, right. At 60 degree north and 60 degree south we have the sub polar low pressure belt. Also at 60 degree south we have the sub polar low pressure belts. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान देना है। हमारे पास in total 1 2 3 4 5 6 7 belts हैं, जिसमें से ऑब्वियसली ये 30 degree, 30 degree and 60 degree and 60 degree वाली जो है वो सिमिलर हैं, राइट। और पोलर वाली भी जो है वो सिमिलरली बिहेव करेंगी। नेवरदलेस हम इन सारों को जो है वो समझने की कोशिश करेंगे। So these are the pressure belts. आज मैं आपको केवल प्रेशर बेल्ट से इंट्रोड्यूस करवा रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक में प्रेशर बेल्ट्स कैसे बनती हैं पूरा मैकेनिज्म समझाऊंगा, राइट। तो अभी तक हमने प्रेशर बेल्ट्स के बारे में क्या समझा कि the equatorial low pressure belt as well as the polar low polar high pressure belts are due to the action of temperature. That is why these are known as thermally induced pressure belts. But what about the subpolar low pressure belt and subtropical high pressure belt? These four belts are not due to the temperature but due to the action of certain mechanical forces. Hence we will call them mechanically induced pressure belts. And the mechanical forces that are acting, जिस वजह से हमें ये दो और प्रेशर बेल्ट्स देखने को मिलती हैं, है ना। सब ट्रॉपिकल में यहां पर ये लो प्रेशर बेल्ट है, इधर लो प्रेशर होगा और इधर हाई प्रेशर होगा, इधर फिर लो प्रेशर है, इधर फिर हाई है। देख रहे हैं आप, लो हाई लो हाई अल्टरनेटिव चल रही है, लो और हाई प्रेशर बेल्ट है। सिमिलरली सदर्न हेमिस्फीयर में ये एक हाई प्रेशर बेल्ट है and then it is a low pressure belt and then again high pressure belt at the polar region, ठीक है। So sub polar low pressure belts and sub tropical high pressure belts are induced by mechanical forces, not due to the temperature. How they are induced, we will discuss that in the next topic. आज के टॉपिक में केवल मैंने आपको प्रेशर का वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल वेरिएशन समझाना था। प्रेशर का हमने वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल वेरिएशन बहुत अच्छे से समझा। हमने देखा कि with the increase of altitude the temperature decreases, and vertical variation में हमने देखा कि हॉरिजॉन्टल वेरिएशन में हमने देखा कि विद टेम्परेचर द प्रेशर किस तरह जो है वो पोल्स पर लो है, सॉरी इक्वेटर पर लो है और पोल्स पर जो है वो क्या है, हाई है, जिसको आप थर्मली इंड्यूस्ड प्रेशर बेल्ट्स जो है वो कह सकते हैं। एंड रेस्ट ऑफ दीज, मतलब sub polar and sub tropical pressure belts are due to induced due to mechanical, some mechanical action that we will be discussing in the next topic. आज यहां पर हमारा ये टॉपिक खत्म होता है। इन पॉइंट्स के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स देख लेते हैं प्रेशर बेल्ट्स के बारे में, राइट right. ऊपर देखते हैं कोई स्टेटमेंट हमसे मिस तो नहीं हुई है। हाँ, यहां देखिए, unequal distribution of insolation over the surface, differential heating of land and water and different albedo of earth surface are the main factors which affect the distribution of pressure on earth surface. देखिए इन फैक्टर्स को आगे डिस्कस करेंगे हम। Differential heating of land and sea की वजह से प्रेशर कैसे डिफरेंट होता है, एल्बिडो की वजह से, इन फैक्टर्स को नेक्स्ट आगे आने वाले टॉपिक्स में डिस्कस करेंगे। अभी हमने केवल यही factor temperature, rotational speed, gravity और ह्यूमिडिटी डिस्कस किया है। These are not the all factors. उसके अलावा differential heating of land and sea भी है जो मैंने आपको पिछले टॉपिक में बताया था, है ना, जिस वजह से हमें लोकल विंड्स देखने को मिलती हैं, है ना। एल्बिडो की वजह से हमें जो है वो अर्बन हीट आइलैंड जैसे फीचर देखने को मिलते हैं। However, one or more factor comes into play during the development of pressure belt, which is Coriolis force due to rotation of earth. Also, ये Coriolis force क्या है, डिफरेंट टाइप ऑफ uh, क्या बोलते हैं क्लाउड फॉर्मेशन जब हम पढ़ेंगे, ये कोरियोलिस फोर्सेस जो है वो आगे आने वाले टॉपिक्स में डिस्कस करेंगे हम। यहाँ पर इन पॉइंट्स को आप इग्नोर करें, अभी पहले आप बिल्कुल बेसिक फैक्ट एस्टेब्लिश करें, धीरे धीरे सारे पॉइंट्स जो है वो आपको मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। सो आई होप आपको टेम्परेचर का वेरिएशन जो है वो समझ आया होगा, राइट। प्रेशर बेल्ट्स क्या है, कितनी है, वो समझ आई होंगी। नेक्स्ट टॉपिक में मैं आपको प्रेशर बेल्ट्स के ओरिजिन पढ़ाऊंगा and we will be discussing about the atmospheric, क्या बोलते हैं, ग्लोबल एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन, ठीक है। प्रेशर बेल्ट्स क्या होती हैं? Based on the distribution pattern of surface pressure on a rotation on a rotating earth with uniform surface, in order to eliminate the effect of altitude on pressure, it is measured at any station after being reduced to sea level. There are seven alternate low and high pressure belts on the earth's surface. तो ये पॉइंट क्या बोल रहा है, बेसिकली अर्थ के सरफेस के ऊपर अगर आप ऑल्टीट्यूड को अवॉइड कर देंगे, क्योंकि वो फिर नॉर्मल लैप्स रेट की वजह से ना हमें एक यूनिफॉर्म बेल्ट नहीं देखने को मिलेगी, कंफ्यूजन पैदा हो जाएगी। तो अगर आप ऑल्टीट्यूड है उसको अवॉइड करें, अगर आप सी लेवल से ही कैलकुलेट करें तो आपको अर्थ की सरफेस के ऊपर सात alternative low pressure high pressure belts जो है वो देखने को मिलती हैं। The pressure belts are not permanent in nature. Next topic में बताऊंगा कि उनमें चेंजेस क्यों होते हैं, राइट। दे ऑसिलेट होती हैं वो, ठीक है, with the apparent movement of sun.
उसके अलावा in northern hemisphere the in winter they move southwards and summer they northward. तो ये वेरिएशंस जो है वो आगे आने वाले टॉपिक्स में समझाऊँगा। अभी आप इतना जो है वो स्ट्रेस ना डालें इन पॉइंट्स पर। ये ऑसिलेट कैसे करती हैं वो मैं आपको तब समझा पाऊँगा जब इनका ओरिजिन पढ़ा दूँगा, है ना। नेक्स्ट टॉपिक में हम प्रेशर बेल्ट्स का ओरिजिन पढ़ेंगे, उससे नेक्स्ट टॉपिक में हम प्रेशर बेल्ट्स के मूवमेंट्स को पढ़ेंगे कि किस तरह दे मूव और ऑसिलेट, राइट। सेवन प्रेशर बेल्ट्स कौन-कौन सी हैं? Sub tropical high pressure belt northern hemisphere की, उसके बाद ठीक है ये डायग्राम जो है वो आगे आने वाले, ये क्योंकि इसमें विंड्स जो है वो मेंशन्ड है। Sub tropical high pressure belt southern hemisphere, sub polar low pressure belt northern hemisphere, sub polar low pressure belt southern hemisphere, polar high pressure belt, polar high pressure belt जो है वो northern hemisphere as well as southern hemisphere की, और एक जो है वो आपको किसकी देखने को मिलेगी, इक्वेटर वाली, है ना। तो ध्यान आ गया आपको, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट जो है वो किस वजह से होगी, because of the low pressure created at equator due to the action of temperature, rotational speed as well as gravity. Equator, uh, polar high pressure belts are present due to the high pressure at polar region, high pressure of atmosphere at polar region due to the action of temperature, gravity and rotational speed. And then, so that means, and majoritarily due to temperature, that is why we call these belts to be thermally induced, right? And rest we have subtropical, one second, subtropical pressure belts and subpolar pressure belts, है ना। Subtropical high pressure belt, subtropical high pressure belt and subpolar low pressure belt, right? So कोई बात नहीं, अभी आपको हो सकता है कि ओरिजिन जो है वो कंफ्यूज कर रहे हो थोड़े से, इनके आगे आने वाले टॉपिक्स में सारे पॉइंट जो है वो क्लियर हो जाएँगे, ठीक है। इसी सेशन के बाद जो टॉपिक आएगा उसको जरूर अटेंड करेंगे आप लोग, राइट, और इस सीक्वेंस के साथ जुड़े रहेंगे। आई होप ये टॉपिक जो है वो आपको समझ आया होगा। थोड़ा सा लगता है कि मुझे कहीं कुछ कंफ्यूजन जो है वो बचे होंगे, बट कोई बात नहीं, आगे आने वाले टॉपिक्स में वो कंफ्यूजन जो है वो दूर हो जाएँगे, राइट। दस परसेंट डिस्काउंट के लिए आप डेफिनेटली मेरा कोड यूज करेंगे, that is Chauhan sir history. Like करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ऑलराइट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए। Take care, have a nice day.